हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं आप सब लोग बहुत सही रहोगे। स्टार्ट करते हैं रिटर्न फाइलिंग वाला चैप्टर जो GST का है उसका रिवीजन। ये एक इम्पॉर्टेंट चैप्टर है तो आपको ये अच्छे से कर लेना है। लगभग हम लोग एक डेढ़ घंटा लेंगे क्योंकि जो दो चीज़ें हैं इसका Part 1 है जो पहले से नॉर्मल रिटर्न थे अलग अलग टाइप के, वो हम देखेंगे। पार्ट बी एक अलग वीडियो रहेगा जो कि Q R M P scheme के बारे में रहेगा, क्वार्टरली रिटर्न मंथली पेमेंट। इसको हम लोग बहुत अच्छे से इन डिटेल डिस्कस कर लेंगे। तो वीडियो का साइज़ थोड़ा बड़ा हो सकता है बट कोई वरी की ज़रूरत नहीं है आ, क्योंकि अपना कंटेंट यहाँ पे थोड़ा सा इन डिटेल आ जाएगा और ये प्रॉपर जैसा अपना फास्ट फॉरवर्ड रिवीजन होता है वैसा रिवीजन है। सबसे पहले GST रिटर्न क्यों इंपॉर्टेंट है, दो रीज़न है, ये सब आप रीड कर सकते हो, इतना कोई महान नहीं है। जितने भी GST रिटर्न है सब इलेक्ट्रॉनिकली फाइल होते हैं, बट ये इलेक्ट्रॉनिक हर एक रिटर्न फाइल करना टाइम कंज्यूमिंग हो सकता है। इसके लिए जो बड़े बड़े इनवॉइसेस है या बहुत ज़्यादा इनवॉइस है उसके लिए ऑफलाइन यूटिलिटीज़ आपको मिल सकता है GST पोर्टल के ऊपर। एक इंपॉर्टेंट चीज़ यह है कि GST रिटर्न का स्पेसिफिकेशन क्या है, मतलब बहुत अच्छी चीज़ क्या है, ये है सेलर, ये है बायर। सेलर ने समझो एक लाख रुपए का सेल किया है, बायर ने उसके ऊपर फॉर एग्जांपल एक लाख वो सामान का प्लस अठारह हज़ार GST टैक्स का भर दे दिया है इसको। अभी जो सेलर है ये गवर्नमेंट को ये नहीं बोल सकता मुझे पाँच हज़ार ही टैक्स मिला था, क्योंकि आप यहाँ पे सेलर जब G S T R one file करेगा तो उसी बेसिस पे इसको क्या मिलेगा, क्रेडिट मिलेगा under G S T R two B two A जो भी है उसमें, करेक्ट है। तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट क्या है, इंपॉर्टेंट ये है कि सेलर ऑटोमेटिक यहाँ पे री कंपटीशन हो जाएगा। फॉर एग्जांपल सेलर यहाँ पे दिखा था मुझे पाँच हज़ार ही टैक्स मिला, तो कल को बायर उठ के इसको गाली देगा कि भाई मेरा मैंने अठारह हज़ार जब दिया तो मुझे अठारह हज़ार का क्रेडिट क्यों नहीं मिला, मुझे भी तो अठारह हज़ार का क्रेडिट मिलना चाहिए था, करेक्ट है। ऐसा हो सकता है, हाँ बिल्कुल होगा ही। इसकी वजह से यहाँ पे कुछ फ्रॉड होने के चांसेस नहीं है क्योंकि ये सब एक दूसरे से लिंक है। चैनल पे नए आए हो तो आप क्या कर सकते हो, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। सबसे पहले सेक्शन नंबर 37 के ऊपर आ जाते हैं जो कि बात करता है G S T R one की return of outward supply. Outward supply का मतलब क्या, जो आप सेल्स कर रहे हो उसका रिटर्न है। ये रिटर्न हर एक पर्सन को भरना पड़ेगा, इंक्लूडिंग कैजुअल रजिस्टर्ड पर्सन, जो कैजुअल टैक्सेबल पर्सन होता है ना, CTP, उसको भी भरना पड़ेगा, बट एक्सेप्ट छः लोग। ये छः लोगों को आपको G S T R one नहीं भरना है। सबसे पहले I S D, I S D का मतलब नीचे लिखा है input service distributor, N R T P non resident taxable person, ऐसा पर्सन जो टैक्स कंपोजिशन स्कीम में टैक्स भरता है, ऐसा पर्सन जो कलेक्ट करता है या डिडक्ट करता है TDS या TCS, ऐसा पर्सन जो O I D A R services का सप्लायर है। तो इन छः लोगों को छोड़ के बाकी सबको G S T R one भरना पड़ेगा। इनको क्यों नहीं करना, क्योंकि इनके अलग रिटर्न है जो कि आगे देखेंगे।
What is the form for submission of detail outward supply, तो यहाँ पे लिखा है G S T R one. G S T R one से आप क्या करते हो, सेल्स का डिटेल सबमिट करते हो। बट फर्दर यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज़ लिखा है कि भले ही आपका निल G S T R one है, मतलब पूरे महीने में आपने सेल्स किया ही नहीं है, फिर भी आपको क्या करना पड़ेगा, रिटर्न फाइल करना पड़ेगा। आप एस एम एस के थ्रू क्या कर सकते हो, ऐसा रिटर्न फाइल कर सकते हो using the registered mobile number. फिर आते हैं what is the due date of submission of G S T R one. G S T R one के सबमिशन का ड्यू डेट क्या है, यहाँ पे एक सवाल उठता है। तो अगर देखो गवर्नमेंट ने जब बनाया था तब क्या बोला था कि जिस मंथ का G S T R one है, फॉर एग्जांपल अप्रैल का है, तो उसका जो नेक्स्ट मंथ होगा मई, उसकी 10 तारीख तक आपको क्या करना है, G S T R one submit करना है। बट कमिश्नर ने फिर वो ड्यू डेट एक्सटेंड कर दिया था टेंथ से लेके इलेवेंथ तक, मतलब अभी अप्रैल मंथ का जी एस टी आर कब तक जाएगा, इलेवेंथ मई तक जाएगा, ठीक है। ये फर्दर एक्सटेंड किया जा सकता है अगर गवर्नमेंट चाहे तो। फिर quarterly filing of G S T R one, ये आपका अभी पहले भी यहाँ पे 1.5 करोड़ था, ये अभी रुपीज़ 5 करोड़ हो चुका है, 5 करोड़ हो चुका है, 5 करोड़ हो चुका है। और इसका आपको सोल्यूशन मतलब कैसे पता चलेगा, आगे मैं Q R M P scheme जब पढ़ाऊंगा ना, Q R M P quarterly return monthly payment scheme, उसमें हम लोग बहुत अच्छे से इन डिटेल देख लेंगे कि ये क्या हुआ है, यहाँ से अमेंड हो चुका है। तो अगर आपका एग्रीगेट टर्नओवर 5 करोड़ तक है तो आप क्या कर सकते हो, रिटर्न मंथली ना भर के क्या कर सकते हो, क्वार्टरली भर सकते हो, मंथली। फिर सेकेंड पॉइंट पे आते हैं, प्रेजेंटली G S T R one quarterly का ड्यू डेट क्या होता है, यहाँ पे लिखा है एज नोटिफाइड, बेसिकली अगले महीने का थर्टीन्थ होता है, ठीक है। वो Q R M P scheme में मैं अच्छे से और बताऊंगा। G S T R one जो है वो आप पहले मतलब जो टैक्स पीरियड खत्म हुआ है उसके बाद ही कर सकते हो फाइल, बट उसका एक्सेप्शन क्या है, पहले कब कर सकते हो, या तो कैजुअल टैक्सेबल पर्सन हो, अगर आप कैजुअल टैक्सेबल पर्सन हो तो भाई एडवांस में टैक्स भरना पड़ता है, एडवांस में रिटर्न भरना पड़ता है, या फिर कैंसिलेशन हो रहा है आपका जीएसटी नंबर का, तो भाई अब कैंसिलेशन हो रहा है तो भर दो और क्या। फिर कंटेंट लिखा है क्या क्या जीएसटीआर में कंटेंट होना चाहिए, तो वो आप रीड कर सकते हो, ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। What kind of detail of outward supplies are required to be furnished in G S T R one, आपको सेल्स का कैसे डिटेल डालना है तो देखना पड़ेगा बी टू बी सप्लाई है या बी टू सी सप्लाई है। बी टू बी का मतलब क्या है, आप भी रजिस्टर्ड हो और आपका कस्टमर भी रजिस्टर्ड है। बी टू सी का मतलब क्या है, आप रजिस्टर्ड हो, आपका कस्टमर अनरजिस्टर्ड है। अगर बी टू बी सप्लाई हो रहा है मतलब ये सामने वाला क्या लेगा, क्रेडिट लेगा। अगर सामने वाला क्रेडिट लेने वाला है तो आपको इनवॉइस वाइज डिटेल डालना पड़ेगा ताकि ये रिकनसाइल हो सके। अगर बी टू सी सप्लाई है इसका मतलब क्या है, सामने वाला क्रेडिट नहीं लेने वाला है, तो वो केस में आपको देखना है इंटर स्टेट सप्लाई है या इंट्रा स्टेट सप्लाई है। अगर इंट्रा स्टेट सप्लाई है मतलब एक ही स्टेट के अंदर अंदर सप्लाई है, तो आप क्या करो, कंसोलिडेटेड डिटेल डाल दो, मतलब जितने भी बिल है उसका पूरा एक साथ में कितना क्वान्टिटी का सेल हुआ है, आ, कितने अमाउंट है, कितना टैक्स है, वो करके आप क्या कर सकते हो, दिखा सकते हो। अगर इंटर स्टेट सप्लाई है, मतलब एक स्टेट से दूसरे स्टेट या एक यूटी से दूसरे यूटी सेल हो रहा है, तो आपको देखना है इनवॉइस का वैल्यू क्या ढाई लाख से ज़्यादा है। अगर 2.5 लाख से ज़्यादा है तो इनवॉइस वाइज डिटेल दिखाओ, अगर ढाई लाख तक है तो क्या कर सकते हो आप, कंसोलिडेटेड इनवॉइस दिखा सकते हो। नीचे नोट दिखा लिखा हुआ है साइड में, आपको स्कैन कॉपी नहीं डालना है। इनवॉइस वाइज डिटेल का मतलब हर एक इनवॉइस को स्कैन करके नहीं डालना है, इनवॉइस का नंबर डाल दो, that will be sufficient. और इनवॉइस जो है वो कभी भी आप क्या कर सकते हो, अपलोड कर सकते हो ड्यूरिंग टैक्स पीरियड। ज़रूरी नहीं है जब G S T R one file कर रहे हो तभी करो, आप डेली वाइज बैठ के रात को क्या कर सकते हो, बेसिकली चाहो तो ऐसा कर सकते हो, ठीक है। फिर H S N, H S N का आपको क्या डिक्लेरेशन देना है, तो ये जो number of digit till thirty first March twenty one है, ये आप चाहो तो कट कर सकते हो। अभी अपने को क्या देखना है, H S N code from first of April 2021। अगर आपका जो ट्रांजैक्शन है, टर्नओवर है, एनुअल टर्नओवर है, वो ज़ीरो रुपीज़ से लेके कहाँ तक है, पाँच करोड़ तक है, ज़ीरो रुपीज़ से लेके पाँच करोड़ तक है, तो bill to bill B to B supply में आप चार डिजिट दिखा सकते हो और बी टू सी सप्लाई में आप चार डिजिट दिखा सकते हो, पर बी टू सी वाला क्या है, ऑप्शनल है, यहाँ पे लिख सकते हो ऑप्शनल है, और बी टू बी वाला क्या है, ऑब्वियसली बात है मैंडेटरी है। तो यहाँ पे क्या बोलना चाहते हैं, एच एस एन का मतलब क्या होता है, आपको हर एक गुड्स का क्वांटिटी, मतलब गुड्स किस चीज़ का है, क्या टाइप है, वो दिखाने की जगह एच एस एन दिखा दोगे तो एच एस एन से क्या पता चल सकता है कि ये गुड्स कौन सा है। एच एस एन में पूरी दुनिया में छः डिजिट यूज़ होते हैं, अपने इंडिया में आठ डिजिट यूज़ होते हैं। आठ में पहले दो डिजिट चैप्टर होते हैं, फिर हेडिंग होते हैं, फिर सब हेडिंग होते हैं, ऐसा कुछ। तो चार डिजिट दिखाना है, इसका मतलब क्या है, अगर आपका टर्नओवर पाँच करोड़ तक है तो चार डिजिट दिखाना है। चार डिजिट का मतलब आप क्या दिखा रहे हो, चैप्टर नंबर दिखा रहे हो, हेडिंग नंबर दिखा रहे हो। अगर आपका टर्नओवर पाँच करोड़ से ज़्यादा है तो आप छः डिजिट दिखा सकते हो, छः दिखाना ही पड़ेगा, पहला दो चैप्टर, दूसरा दो हेडिंग, तीसरा दो सब हेडिंग। ये बी टू सी सप्लाई के केस में ये क्या है, ऑप्शनल है, जो कि आप लिख देना। फिर नोट्स लिखा है, आप जो G S T R one है उसको क्या नहीं कर सकते, रिवाइज नहीं कर सकते, पर आप क्या कर सकते हो, उसको रेक्टिफाई कर सकते हो। रेक्टिफाई करने का मैक्सिमम टाइम लिमिट क्या है, वही जो I T C में देखा था, अगले साल जो सितंबर आएगा उसका थ्री बी का जो ड्यू डेट रहेगा बीस अक्टूबर, या फिर जो आप एनुअल रिटर्न जिस टाइम पे फाइल कर रहे हो which ever is earlier date क्या हो जाएगा आपका, आ, ये डेट हो जाएगा, ठीक है। जो टैक्स पेयर है वो क्या कर सकता है, nil G S T R one file कर सकता है, एनी टाइम कर सकता है, और वो कैसे कर सकता है, आपका बेसिकली एस एम एस के थ्रू भी कर सकता है। Tax payer can file G S T R one nil G S T R one at any time from first of the month till the subsequent of the tax period, ठीक है। Tax payer opting for voluntary cancellation of G S T I N has to be file G S T R one for active period. अगर आपको अपना रजिस्ट्रेशन क्या करना है, कैंसिल करना है, अभी आप बोलते हो कि भाई मुझे जी एस टी आर अपना क्या करना है, G S T N cancel करना है, तो आप जितने टाइम एक्टिव थे उतने टाइम का आपको G S T R one file करना पड़ेगा। और अगर आप पहले नॉर्मल पर्सन थे फिर आप कंपोजिशन में आ गए, तो अभी तक नॉर्मल जितने टाइम थे वहाँ तक का आप G S T R one भर दो, आगे आपको जी एस टी आर फोर भरना पड़ेगा।
What is the precaution that tax payer is required to take take for hassle free tax compliance? ये सब थियोरिटिकल पार्ट है, कुछ ऐसा मान नहीं। आपको टाइमली अपलोड करना पड़ेगा, इनवॉइस रेगुलर अपलोड करोगे ताकि आपको लास्ट डे पे रश ना हो, और सप्लायर के साथ फॉलो अप कर लेना to upload invoice of inward supplier, मतलब ठीक है जी। तो यहाँ तक आपका G S T R one हो चुका है। इसके रिगार्डिंग I F F करके एक चीज़ होता है, इनवॉइस फर्निशिंग फैसिलिटी, जो कि Q R M P scheme में मैं आपको इन डिटेल बताऊंगा। G S T R one जो नहीं फाइल करते वो I F F file करते हैं, क्या होता है क्या नहीं होता, ये एक बार नॉर्मल Returns खत्म हो जाए उसके बाद Q R M P scheme में मैं क्या करूँगा उसको अच्छे से डील कर लूँगा। तो सबसे पहले यहाँ पे अपना हो गया है G S T R one. Next आते हैं G S T R three B. इसमें भी दो पार्ट है, एक तो नॉर्मल पार्ट है G S T R three B का, एक है क्वार्टरली वाला पार्ट। क्वार्टरली वाला पार्ट क्यू आर एम पी में क्या होगा, एक जगह पे रहेगा तो आपका पूरा सिंक रहेगा माइंड में, सो याद रखने में आसानी होगा। नॉर्मल वाला पार्ट फटाफट अभी क्या कर लेते हैं, रिवाइज कर लेते हैं। तो ये जो G S T R three B से पहले दो और होते हैं, G S T R two A और G S T R two B. G S T R one में हम सेल्स का डेटा डालते हैं, टू ए और टू बी में वो क्या होता है, ऑटोमेटिकली रिफ्लेक्ट होता है। Q R M P scheme पिछले टाइम ही आया था, उससे पहले वो रिटर्न कोई टू बी तो उसी के साथ आया, उससे पहले टू ए वगैरह कोई एग्जाम पर्सपेक्टिव रेलेवेंट नहीं थे, बट अभी थोड़े रेलेवेंट है जो कि Q R M P scheme में देखेंगे। G S T R three B क्या होता है, ये एक समरी स्टेटमेंट होता है जिसमें हम outward as well as inward दोनों का डेटा दिखाते हैं और जो नेट होता है वो क्या हो जाता है, टैक्सेबल हो जाता है। अगर आप प्रैक्टिकल लाइफ देखोगे तो आपको कुछ नहीं करना होता, G S T R three B में सब कुछ ऑटोमेटिकली डेटा आ जाता है, आपका सेल्स का भी ऑटोमेटिक अपने G S T R one से वो रिकनसाइल कर लेता है और टू टू बी से आपका वहाँ पे आ जाता है जो परचेस वगैरह का डेटा है, तो ऑटोमेटिकली वो टैक्स लाइबिलिटी बताता है, अपने को क्लिक करना है और फाइल कर देना है। Who is required to file G S T R three B, same as person who is mention in G S T R one. ये एक मंथली रिटर्न होता है जो कि आपको क्या करना पड़ता है, समरी रिटर्न दिखाता है आउटवर्ड इनवर्ड वगैरह की। G S T R three B does not require, कोई इनवॉइस वाइज डेटा नहीं चाहिए, समरी रिटर्न है, ठीक है। जनरली जो monthly G S T R three B होता है उसका बीस तारीख ड्यू डेट होता है, पर जो क्वार्टरली होता है उसका अलग होता है, ट्वेंटी सेकेंड या ट्वेंटी फोर्थ होता है। यहाँ पे लिखा है फाइव करोड़ तक जिसका टर्नओवर है वो Q R M P scheme है, और अच्छे से इन डिटेल हम लोग देख लेंगे। Return can be filed electronically by common portal, आप रिटर्न कॉमन पोर्टल से फाइल कर सकते हो। और G S T R three B अगर नील है, मतलब ना तो आपका आउटवर्ड का डेटा है ना आपका इनवर्ड का डेटा है, तो आप एस एम एस के थ्रू भी क्या कर सकते हो, आ, ये फाइल कर सकते हो। कंटेंट क्या है, जो नॉर्मल कंटेंट होता है, GST number, legal name of registered, year and month, summarise detail है आउटवर्ड सप्लाई की, summarise detail of interstate supplies through unregistered person या कंपोजिशन टैक्सेबल पर्सन या यूआईएन होल्डर, कितना आईटीसी है, कितना वैल्यू है, नील रेटेड का, non rate non GST inward supply payment कितना करना है, टीडीएस टीसीएस का क्रेडिट क्या है, ये सब।
ये जो तीन चार पॉइंट लिखे हैं ये पहले आए थे जब अपना मॉड्यूल था तब ये चार पॉइंट दिए थे, इसी को बेस लेके पूरा Q R M P scheme बनाया गया है। तो अगर आपको ये नहीं पढ़ना है तो भी चलेगा, क्योंकि Q R M P scheme में अपने को यही सब डिटेल्स अच्छे से दी हुई है। फिर G S T R four की बात करें तो ये किसके लिए होता है, कंपोजिशन, जो कंपोजिशन टैक्सेबल पर्सन होते हैं जिन्होंने कंपोजिशन स्कीम ली होती है वो G S T R four file करते हैं। बेसिकली इनको दो चीज़ें करनी होती है, इनका रिटर्न जो होता है वो एनुअली जाएगा, मतलब साल में एक बार जाएगा, बट इनको टैक्स जो है वो क्या करना पड़ता है, क्वार्टरली पे करना पड़ता है। तो रिटर्न का फॉर्म है G S T R four और टैक्स पे करने का फॉर्म है G S T C M P zero eight, दोनों का ड्यू डेट अलग है। G S T R four कब जाएगा, जब पूरा साल ख़त्म हो जाएगा। तो जब साल ख़त्म होगा उसका नेक्स्ट मंथ कौन सा होगा, मार्च के बाद अप्रैल होगा, तो अप्रैल के तीस से पहले आपको क्या कर देना है, रिटर्न फाइल कर देना है। और आपका टैक्स क्वार्टरली जाएगा तो जब आपका क्वार्टर ख़त्म होता है, फॉर एग्जाम्पल ये अप्रैल में जून जून क्वार्टर ख़त्म हुआ तो उसका eighteenth day of a month succeeding such quarter, जब क्वार्टर ख़त्म होगा उसके बाद का एटीन्थ क्या आप तब तक आपको क्या C M P zero eight आपको क्या कर देना है, सबमिट कर देना है। आ, ठीक है, हाँ जी ठीक है। कंपोजिशन टैक्स पर्सन है, देखो इसको कोई क्रेडिट तो नहीं मिलेगा, तो ये जो भी आउटवर्ड सप्लाई की बात कर रहा है उसके ऊपर ये कंसोलिडेटेड डेटा डाल सकता है, बट हाउएवर जो इनवर्ड सप्लाई ये लेगा उसके ऊपर इसको इनवॉइस वाइज डेटा डालना पड़ेगा। अगर नील रिटर्न है तो इसको भी मैंडेटरी फाइल। जो सेवेंथ पॉइंट है वो बड़ी ही सिंपल सी चीज़ बोलता है, अगर पर्सन कोई चाहे तो मतलब क्या क्या बोलना चाहता है समझो। अभी तुम कंपोजिशन टैक्स पेयर हो from beginning of the year, but पिछले टाइम प्रायर पीरियड में तुम नॉर्मल टैक्स पर्सन थे, तो हो सकता है ना पिछले साल का कोई रिटर्न हो, एनुअल रिटर्न हो, G S T R three B हो, वो फाइल करना पड़ेगा क्या? हाँ जी, वो तो करना ही पड़ेगा। जो डेट है due date of furnishing the month September, मतलब सितंबर मंथ का थ्री बी जो होता है ट्वेंटी ऑफ अक्टूबर, या फिर एक्चुअल जिस दिन आप क्या करते हो एनुअल रिटर्न फर्निश करते हो वो विच एवर इज़ अर्लियर आपको करना पड़ेगा। एट्थ पॉइंट उल्टा बोलता है, पहले आप कंपोजिशन डीलर थे, अब आप नॉर्मल में आ चुके हो, तो क्या आपको पुराना कोई समझो ना आप अक्टूबर मंथ में आपने क्या किया, आपका वो लिमिट ख़त्म हो गया, आप नॉर्मल में आ गए, तो अभी अक्टूबर नवंबर दिसंबर तीन महीने का आपको क्या करना पड़ेगा, अक्टूबर मंथ में आप नॉर्मल में आ गए हो, बट अक्टूबर मंथ का आपको पेमेंट करना है कंपोजिशन टैक्स पेयर का, क्योंकि ये क्वार्टर का करना पड़ेगा, तो हाँ करना पड़ेगा बिल्कुल, अगले महीने के अठारह तक करना पड़ेगा। या फिर आपका जो एनुअल रिटर्न होता है इसमें कंपोजिशन टैक्स पेयर को, तो आपका अप्रैल से लेके अक्टूबर तक जितना आपने सप्लाई किया था उसका आपको करना पड़ेगा थर्टीएथ अप्रैल तक कंपोजिशन फाइलिंग। और जो नॉर्मल करोगे वो तो करोगे ही, साथ में ये भी करना पड़ेगा। अगर आप कंपोजिशन से नॉर्मल आते हो इसका मतलब ये नहीं है कि आपका कंपोजिशन का लाइबिलिटी खत्म हो चुका है। अगर प्रॉपर ऑफिसर चाहे तो आपका रजिस्ट्रेशन कैंसिल कर सकता है। अगर आप कंपोजिशन डीलर थे और आपने तीन कॉन्जिक्यूटिव टैक्स पीरियड, वो कैंसिलेशन ऑफ रजिस्ट्रेशन में पड़ा था, उसी का क्रॉस रेफरेंस है। G S T R five यहाँ पे दिया हुआ है एन आर टी पी के लिए। एन आर टी पी कौन होता है? वो फॉरेनर होता है, जो GST रजिस्ट्रेशन में समझाया था। अगर कोई एन India में आता है तो उसको रिटर्न मंथली फाइल करना पड़ेगा, कोई आउटवर्ड सप्लाई का स्टेटमेंट वगैरह फाइल करने की ज़रूरत नहीं है। ड्यू डेट क्या रहेगा, जब उसका मंथ ख़त्म होता है उसका अगले महीने का 20 तारीख, या फिर आपका रजिस्ट्रेशन ख़त्म होता है उसके सात दिन, मतलब सात दिन के अंदर अंदर विच एवर is earlier आपको क्या कर देना पड़ेगा, रिटर्न फाइल कर देना पड़ेगा। आपको टैक्स इंटरेस्ट पेनल्टी जो है वो G S T R five के लास्ट डे तक जमा करानी पड़ेगी। तो यहाँ पे कुछ ड्यू डेट दी है G S T R three B और फाइव के लिए क्या रहेगी लास्ट डेट जब आप रिटर्न फाइल कर रहे हो, पेमेंट ऑफ टैक्स की ड्यू डेट है, मतलब कब तक आपको टैक्स जमा करा देना है। तो थ्री बी और फाइव में कब तक करा देना है, जब आप रिटर्न फाइल करते हो उस दिन तक करा देना है। G S T R four के केस में कब तक करा देना है, क्वार्टरली अठारह, मतलब जब क्वार्टर खत्म होता है उसके अठारह तारीख तक। और सी टी पी और एन आर टी पी के केस में आपको एडवांस में जमा कराना पड़ेगा। Is it clear? Nine बोलता है रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर, मतलब आपने पहले रिटर्न में कुछ गलती कर दी थी, ओमिशन भूल गए थे या इनकरेक्ट इन्फॉर्मेशन डाल दी थी, तो आप क्या कर सकते हो, रिटर्न को रेक्टिफाई कर सकते हो, रिवाइज नहीं कर सकते, आ, आप रेक्टिफाई कर सकते हो। बट इंपॉर्टेंट क्या है, रेक्टिफिकेशन जो है वो आपको अपनी मर्जी से करना है, मतलब आपको पता चल गया। अगर डिपार्टमेंट बोलता है कि तुमने ये सब गलत किया था, बाद में तुम बोलोगे हमें रेक्टिफिकेशन करने दो, नहीं करने देंगे। मतलब अगर आपका स्क्रूटिनी, ऑडिट, इंस्पेक्शन, फर्मिस, एनफोर्समेंट वगैरह कुछ होता है तो आप नहीं कर सकते। मैक्सिमम टाइम लिमिट क्या है रेक्टिफिकेशन का, due date of filing of return for September, मतलब वही थर्टी ट्वेंटी ऑफ अक्टूबर, और जब आप actual annual return actual date पे फाइल करते हो, दोनों में से अर्लियर वाला। नीचे कुछ नोट्स लिखे हैं। G S T R three B तभी वैलिड होगा जब आपने उसके ऊपर ऐसे टैक्स जो सेल्फ असेसमेंट टैक्स है वो भर दिया है, अदरवाइज वो वैलिड नहीं होता है। आपको टैक्स भरोगे फिर ही वैलिड होगा। Return filing for the current month is possible only when आपने प्रीवियस मंथ का रिटर्न फाइल किया है, मतलब आपने मार्च का रिटर्न अगर नहीं फाइल किया है तो आपको अप्रैल का करने ही नहीं देंगे, पहले मार्च का करो फिर अप्रैल में आओ। आपको रिटर्न के बाद ई साइन या तो डीएससी से या फिर ई साइनिंग से या ईवीसी से आपको क्या करना पड़ेगा, अपना रिटर्न जो है वो सबमिट किया है उसको वेरीफाई करना पड़ेगा। डीएससी जो आपका डिजिटल सिग्नेचर होता है कंपनी एलएलपी के केस में मैंडेटरी है। ई साइन यानी आधार बेस्ड ओटीपी, ईवीसी यानी रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे ओटीपी। फिर आते हैं अपन सेक्शन नंबर 40 फर्स्ट रिटर्न के ऊपर। अभी ये फर्स्ट रिटर्न क्या चीज़ है, देखो ध्यान से समझो, इंपॉर्टेंट है। फर्स्ट रिटर्न मतलब आपका बिजनेस चल रहा था, एक दिन आपको पता चला आप अभी क्या आपको रजिस्ट्रेशन लेना पड़ेगा, तो आपको थर्टी डेज़ के अंदर रजिस्ट्रेशन लेना पड़ता है। हाँ जी, हमने बीस दिन में ले लिया, ये दिन क्या बन जाएगा, इफेक्टिव डेट मान लिया जाएगा रजिस्ट्रेशन का, करेक्ट है। और आपको फॉर एग्जांपल यहाँ पे रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट मिला, तो ये पीरियड पे आपको पता है रिवाइज इनवॉइस इशू करना पड़ता है, तो रिवाइज इनवॉइस के रिलेटेड जो भी डिटेल्स वगैरह रहेगी वो आपको कहीं पे तो बतानी पड़ेगी, तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, फर्स्ट रिटर्न को फाइल करना पड़ेगा। तो when a person become liable to registration he may apply within thirty days, there might be time lag between, यहाँ से ये बीच के बीच में ये जो टाइम है, time lag between person becoming liable and grant of registration certificate, during that intervening period such person Might have made the outward and inward supply, उसके लिए उसको रिवाइज इनवॉइस इश्यू करना पड़ता है। ये फॉर्मेट जो होगा वो रेगुलर रिटर्न के जैसा होगा। यहाँ पे आपको क्या डिटेल डालनी है। फिर सेक्शन 44 पे आते हैं एनुअल रिटर्न। एनुअल रिटर्न का मतलब क्या है, बड़ा ही सिंपल है कि आपका पूरा साल खत्म हो गया है, पूरे साल का आपको क्या करना है, डिटेल बताना है एनुअल रिटर्न में। हाँ, देखो अपन G S T R one जिस चीज़ के लिए एप्लीकेबल था ना, एनुअल रिटर्न भी उन उन लोगों के लिए ही एप्लीकेबल है, बट एक डिफरेंस है। देखो G S T R one के एक्सेप्शन में छः लोग थे, यहाँ पे भी एक्सेप्शन में छः लोग हैं, पर वहाँ पे कंपोजिशन जो टैक्स पेयर था उसको G S T R one नहीं भरना था, बट यहाँ पे annual return composition tax composition tax payer को भरना है, और G S T R one C T P को भरना होता था, कैजुअल टैक्सेबल पर्सन को भरना पड़ता था, पर आपका एनुअल रिटर्न जो है वो सी टी पी को नहीं भरना। बाकी पांचों सेम है, N R T P, I S D, O I D R, T D S, T C S, ये पांच लोगों को G S T R one भी नहीं भरना था, ये पांच लोगों को एनुअल रिटर्न भी नहीं भरना है। C T P G S T R one भरता था, बट यहाँ पे जो कैजुअल टैक्सेबल पर्सन है वो एनुअल रिटर्न नहीं भरेगा। Composition taxable person G S T R one नहीं भरता था, बट वो एनुअल रिटर्न भरेगा। ड्यू डेट क्या रहेगी, अगले साल की दिसंबर थर्टी फर्स्ट दिसंबर, जो कि एक्सटेंड की जा सकती है कमिश्नर के द्वारा। फॉर्म G S T R nine जो होगा एनुअल रिटर्न के लिए होगा, और कंपोजिशन डीलर के लिए नाइन ए होगा, मतलब नॉर्मल लोगों के लिए नाइन रहेगा, कंपोजिशन वालों के लिए नाइन ए रहेगा। यहाँ पे एक छोटा सा अमेंडमेंट है। पहले क्या होता था, आपको इलेक्ट्रॉनिक कॉपी में रिटर्न तो भरना ही पड़ता था ऑन ऑडिटेड एनुअल अकाउंट वगैरह, साथ में आपको पहले सर्टिफाइड रिकंसिलेशन स्टेटमेंट जमा कराना पड़ता था। सर्टिफाई कौन करता था, सीए या सीएमए करता था। अभी ये सर्टिफाई को हटा दिया है, अभी सेल्फ आप सर्टिफाई करके क्या कर सकते हो, रिकंसिलेशन स्टेटमेंट जमा करा सकते हो। मतलब जो पहले आपको सीए सीएमए सर्टिफाई करते थे वो रिक्वायरमेंट को अभी हटा दिया गया है, सिंपल। हाँ जी, तो यहाँ पे कुछ छोटे से अमेंडमेंट है एनुअल रिटर्न को लेके जो मैं आपको फटाफट बता देता हूँ। सबसे पहले ये वाला सब पॉइंट सेम है, इसमें कुछ अमेंडमेंट नहीं है, जो मैंने बताया वही है। ये वाले नोट्स आपको मेरे ऐप पे मिल जाएंगे, Telegram channel पे मिल जाएंगे, कहीं से भी ले लो। ऐप विल भी आपको थोड़ा सा इजी हो जाएगा, आ, सब प्रॉपर फोल्डर वगैरह बना है, स्टडी मटेरियल वाले फोल्डर में जाके आप वहाँ से ले सकते हो। आ, यहाँ पे आप देखोगे अगर ये रेड वाला लाइन आपको समझना है कि जो कमिश्नर है वो अगर चाहता है तो वो क्या कर सकता है, आ, उससे काउंसिल ने रिकमेंड किया है, और जिसका टर्नओवर दो करोड़ रुपए तक है फिनेंशियल ईयर 2021 में, अगर किसी का टर्नओवर फिनेंशियल ईयर 2021 में दो करोड़ रुपए तक है तो उनको एनुअल रिटर्न फाइल करने की ज़रूरत ही नहीं है। यहाँ पे लिखा है अगर आप central government, state government, local authority के क्या हो, डिपार्टमेंट हो और आपका बुक्स ऑफ अकाउंट्स ऑडिट होता है सी एंड ए जी द्वारा, कंट्रोलर ऑडिटर जनरल द्वारा, तो आपको ये सेक्शन की कोई चीज़ एप्लीकेबल नहीं होगी। तो यहाँ पे एक पॉइंट ये बस ध्यान रखना है कि अगर आपका दो करोड़ तक टर्नओवर है फिनेंशियल ईयर 2021 में तो आपके लिए ये ऑडिटेड एनुअल अकाउंट वगैरह एनुअल रिटर्न की कोई ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे ड्यू डेट सबके लिए थर्टी फर्स्ट दिसंबर ही है, nine nine A nine C वालों के लिए।
कमिश्नर चाहे तो ड्यू डेट एक्सटेंड कर सकता है। और वो जो रिक्वायरमेंट था ऑडिटेड एनुअल अकाउंट का reconciliation reconciliation statement by CA और सीएमए, उसको क्या कर दिया है, हटा दिया गया है, अभी ज़रूरत नहीं है। ठीक है। फिर फाइनल रिटर्न की बात करें तो फाइनल रिटर्न का मतलब क्या है, अभी आपका धंधा बंद होने वाला है, मतलब आप GST नंबर को क्या कर रहे हो, सरेंडर कर रहे हो, तो आपको लास्ट में एक रिटर्न फाइल करना है। अगर आप थर्टी नाइन वन मतलब GST या थ्री बी फाइल करते हो और आपका रजिस्ट्रेशन या तो सरेंडर हो चुका है या कैंसिल हो रहा है तो आपको फाइनल रिटर्न भरना पड़ेगा। कितने टाइम में, due date within three month of the, मतलब ये डेट ऑफ कैंसिलेशन के तीन महीना या date of order of cancellation के तीन महीना, which ever is later date रहता है, वहाँ तक आपको फाइनल रिटर्न भरना है। ये हम लोग ने रजिस्ट्रेशन चैप्टर में भी देखा था। अगर आप यूआईएन होल्डर हो और आप इनवर्ड सप्लाई लेते हो तो आपको बेसिकली पता है इसका रिफंड मिलता है, तो आपको GSTR 11 भरना है। सेक्शन 46 और सेक्शन 47 दो सेक्शन है। सेक्शन 46 है नोटिस टू रिटर्न डिफॉल्टर। अगर आप रिटर्न नहीं फाइल करते हो तो आपको नोटिस आ जाएगा। आप अगर सेक्शन 39 में थ्री बी या वो फोर वगैरह नहीं करते, 44 में एनुअल नहीं फाइल करते, फाइनल नहीं फाइल करते, टीसीएस वगैरह का रिटर्न नहीं फाइल करते तो आपको नोटिस आएगा। आपको 15 दिन के अंदर अंदर रिटर्न सबमिट करना है। और लेट फीस वाले को स्टार लगा दो, स्टार लगा दो, स्टार लगा दो। ये तो पहले लिमिट जो दी थी आपके मॉड्यूल में, अभी तक यही लिमिट है। But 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 आपके अमेंडमेंट आए हैं। अमेंडमेंट क्या है, एक चार्ट है जो कि मैंने वहाँ पर डिस्कस किया था जब भी आपका आरटीपी मैंने डिस्कस किया था ना, तो आरटीपी में ये चीज़ मैंने एक महीना पहले डिस्कस कर ली थी, फिर से बता देता हूँ। आपके लिए मैक्सिमम लेट फीस CGST का, CGST का मतलब SGST के लिए भी उतना उतना मैक्सिमम लेट फीस होगा। अगर आप GSTR 1 या GSTR 3 भी फाइल करते हो और आप नील रिटर्न फाइल करते हो और आपका लेट है तो टू फिफ्टी रुपीज़ आपके ऊपर लेट फीस लगेगा। मैक्सिमम मतलब इतना ही लग सकता है, इससे ज़्यादा नहीं लग सकता। Aggregate turnover in preceding financial year आपका एक पॉइंट पाँच मतलब डेढ़ करोड़ तक है तो वन थाउजेंड रुपीज़ मैक्सिमम आपके ऊपर लेट फीस लग सकता है, ठीक है। अगर आपका एग्रीगेट टर्नओवर 1.5 करोड़ से लेके 5 करोड़ है तो मैक्सिमम आपके ऊपर 2500 लेट फीस लग सकता है। और अदर हो तो मतलब इससे भी ज़्यादा टर्नओवर है तो पाँच हज़ार रुपये तक लग सकता है। अगर आपका फॉर्म GSTR 4 या GSTR 7, GSTR 4 है तो अगर GSTR 4 यानी कंपोजिशन वाले, अगर आप नील रिटर्न फाइल करते हो तो मैक्सिमम ढाई सौ रुपया लगेगा, अदर हो तो मैक्सिमम वन थाउजेंड रुपीज़ लगेगा। अगर आप GSTR 7 फाइल करते हो तो डिले फर्निश करते हो तो पच्चीस रुपया per day for delayed up to rupees one thousand आपका क्या लगेगा, आ, ये लेट फीस लगेगा। तो ये आप एक बार स्क्रीनशॉट ले लो, नहीं तो वो ऐप में पड़ा है ये PDF, तो आप डाउनलोड कर सकते हो। तो पहले क्या था, मैक्सिमम इतना, इससे ज़्यादा अभी नहीं लग सकता लेट फीस। पहले क्या बोला था, सेक्शन 37 GSTR 1 39 आपका थ्री बी फोर्टी फाइव ये वाला एनुअल वाला, आ, तो मैक्सिमम कितना लगेगा, hundred rupees for every day during a such failure continuous, मतलब हर दिन का सौ रुपया और rupees five thousand whichever is lower आपका क्या लगता था, आ, सेक्शन 45 यानी फाइनल रिटर्न, सॉरी मैक्सिमम आपका पाँच हज़ार रुपया या फिर सौ रुपया पर डे, मतलब पाँच हज़ार से ज़्यादा नहीं लग सकता था। बट अभी वहाँ पे टर्नओवर के हिसाब से कैप लगा दिया है कि इतना इतना टर्नओवर है, नील है तो सिर्फ ढाई सौ रुपया सी जी एस टी, ढाई सौ एस जी एस टी। अगर आपका सेक्शन 44 है मतलब एनुअल रिटर्न है तो आपके ऊपर मैक्सिमम कितना लगेगा, सौ रुपया पर डे तो सेम है, और point two five percent of turnover in state और यूटी which ever is lower आपके ऊपर क्या लगता था, लेट फीस लगता था, बट अभी मैक्सिमम कैप डाल दिया। फिर GST प्रैक्टिशनर की बात करें तो GST प्रैक्टिशनर क्या होता है, आप एक्चुअली आप क्या सीए वगैरह नहीं हो पर आप GST प्रैक्टिशनर बन सकते हो। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, एक ऐसा आदमी जो इंडिया का सिटीज़न है, इंडिया का सिटीज़न है, साउंड माइंड है, मतलब लोगों को पत्थर नहीं मारता, इंसॉल्वेंट नहीं है, अगर इंसॉल्वेंट होगा तो चोरी करेगा, कन्विक्टेड नहीं है कोई कोर्ट से, मतलब साफ चरित्र वाला आदमी है, अगर ये आदमी है तो आप क्या कर सकते हो, आप बन सकते हो GST प्रैक्टिशनर। पर ज़रूरी नहीं है ये सब लोग बनेंगे, इसके बाद एग्ज़ाम वगैरह देना पड़ेगा। ये तो नॉर्मल कंडीशन है कि हर आदमी में होनी चाहिए। इसके साथ एडिशनल कंडीशन है, आप क्या होने चाहिए, रिटायर्ड ऑफिसर होने चाहिए टैक्स डिपार्टमेंट के, कोई स्टेट गवर्नमेंट के या सीबीआईसी के, during the service under government had work with a post not less than rank of group B gazetted officer for period not less than two years. मतलब आप बी ग्रेड गजेट ऑफिसर से नीचे के रैंक के नहीं होने चाहिए और आपने दो साल काम किया रहना चाहिए स्टेट गवर्नमेंट के टैक्स डिपार्टमेंट में या फिर सीबीआईसी के डिपार्टमेंट में, या फिर जो पुराना कानून था, एक्साइज हो गया, सेल्स टैक्स हो गया, उसमें आप सेल्स टैक्स प्रैक्टिशनर थे या टैक्स रिटर्न प्रिपेयर थे फॉर नॉट लेस देन पाँच साल, पाँच साल से कम नहीं थे तो भी आप बन सकते हो। इसके साथ कुछ प्रिस्क्राइब्ड क्वालिफिकेशन दी हुई है, जैसे आप C A, C A, C A, C S या सी एम ए का फाइनल एग्जाम पास कर चुके हो, या आप ग्रेजुएट हो, पोस्ट ग्रेजुएट हो in degree like commerce, law, banking, auditing, M B A, management of management from any Indian university, या फिर ऐसी फॉरेन यूनिवर्सिटी जिसको रिकग्निशन किया गया है इंडियन यूनिवर्सिटी के बराबर, उसका कोई डिग्री एग्जाम आपने पास किया है, या कोई ऐसी डिग्री एग्जामिनेशन ऑफ इंडियन और फॉरेन यूनिवर्सिटी जिसको रिकॉग्नाइज करता है Indian university as their equivalent degree, तो ऐसा सब कुछ करते हो तो आप क्या बन सकते हो, GST प्रैक्टिशनर बन सकते हो। फिर नीचे कुछ प्रोसेस वगैरह दिया हुआ है, एक्टिविटी वो क्या करेगा, तो भाई जो GST पे काम करना होता है वो करेगा, जैसे ई वे बिल बनाएगा, रिफंड जनरेट करेगा, जैसे electronic cash ledger, credit ledger से चालान वगैरह बनाएगा, आउटवर्ड इनवर्ड सप्लाई के रिटर्न फाइल करेगा, कुछ ऐसे चीज़ें। अगर वो गिल्टी ऑफ मिसकंडक्ट में पकड़ा जाता है तो उसका एनरोलमेंट विल बी कैंसिल हो जाएगा, उसको शो कॉज नोटिस दिया जाएगा और उसको क्या हो सकता है, कैंसिल हो सकता है। एनरोलमेंट वगैरह कैसा होगा प्रोसेस आप एक बार रीड कर लीजिए।
और यहाँ पे अपना बेसिकली GST का जो Part 1 था रिटर्न का, मैंने बहुत फास्ट किया है, लास्ट टाइम मैंने स्लो किया था, लास्ट रिवीजन अवेलेबल रहेगा, बट ज़रूरी था, टाइम कम है तो वो मैंने निकाल लिया है, ठीक है। अभी ये Part 2 मैं बहुत इन डिटेल आपको समझाने वाला हूँ QRMP scheme, जो कि आपको अगर नहीं पता है यहाँ से आपको पूरा क्लैरिटी मिल जाएगा, अगर पता है तो फटाफट साथ में बुक के साथ रिवीजन कर लेना, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो अभी मैं वो वीडियो अटैच कर देता हूँ, तो यहाँ से आपका QRMP scheme वाला हो जाएगा रिवीजन। ऐप डाउनलोड कर लेना, उसमें एग्जाम तक बहुत ही एक्सक्लूसिव चीज़ें आने वाली है, so it will help you to preparation for exam. मैं खुद हाथ से बैठ के चार्ट वगैरह बना, पहले मतलब समझो ये अमेंडमेंट का क्या है, नाम क्या है, मतलब क्या है, उसके बारे में देख लेते हैं। देखो QRMP ऐसा करके एक स्कीम आया है। अभी सर ये स्कीम का मतलब क्या होता है पहले वो बता दो, तो वो बता देता हूँ मैं मतलब क्या होता है। अगर आप QRMP के तोड़ोगे, मतलब Q का मतलब क्या है, R का मतलब क्या है, M का मतलब क्या है और P का मतलब क्या है, तो Q यानी है आपका क्वार्टरली, क्वार्टर होता है ना क्वार्टरली, R यानी रिटर्न, M यानी मंथली, P यानी पेमेंट। क्या बोलना चाहता है, क्वार्टरली आप रिटर्न फाइल करो और मंथली आप पेमेंट करो, मतलब हर एक 3 महीने में आप GST का रिटर्न फाइल कर दो और हर महीने आप GST का पेमेंट करते रहो। तो सर ये चीज़ देखते ही आपके दिमाग में एक ख्याल आया रहेगा कि सर 1.5 करोड़, 1.5 करोड़ अगर किसी का टर्नओवर वगैरह होता था 1.5 करोड़ के आसपास, तो हमने सीखा था GSTR 1 क्वार्टरली भरा जा सकता था, तो ये नाटक करने की क्या ज़रूरत थी, हमारे को अमेंडमेंट पढ़ाने की क्या ज़रूरत थी, करेक्ट है। तो उसका लॉजिक है, पहले जो स्कीम थी वो इतनी इफ़ेक्टिव क्यों नहीं थी और कोई लोग यूज़ क्यों नहीं करते थे, उसका लॉजिक मैं आपको बता देता हूँ, तो आप इसको अप्रिशिएट करोगे कि ये क्यों आई है, करेक्ट है। तो उसके बारे में मैं कुछ चीज़ें बताना चा-, बताना चाहता हूँ। देखो अपना क्वार्टर क्या क्या होता है, अप्रैल मई जून फर्स्ट क्वार्टर होता है, करेक्ट है। अ, जून से लेके, अ, अप्रैल मई जून जुलाई से लेके सितंबर दूसरा क्वार्टर, अक्टूबर से दिसंबर तीसरा क्वार्टर और वापस जैन से लेके मार्च तक आपका चौथा क्वार्टर, ये 4 क्वार्टर होते हैं, करेक्ट है सर। अभी मैं GSTR 1 क्या बोला गया था कि GSTR 1 जो है यहाँ पे एक फाइल होगा, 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 अगर आप वो क्वार्टरली वाला स्कीम लेते हो तो। और GSTR 3 भी आपका फाइल होगा, यहाँ पे कितना होगा सर, यहाँ पे 3 फाइल होगा हर महीने का, यहाँ पे भी 3 होगा, यहाँ पे भी 3 होगा, यहाँ पे भी 3 होगा, यही सिस्टम था। हाँ सर ये सिस्टम था। अभी आप मेरे को एक बात बताओ, GSTR 1 में कौन सा डेटा आता है GSTR 1 में? कौन सा डेटा आता है सर? GSTR 1 में सेल्स का डेटा आता है, जिसको बेसिकली आउटवर्ड सप्लाई बोला जाता है। सेल्स तो मैंने ऐसे लेमन लैंग्वेज में बोल दिया, आउटवर्ड सप्लाई एक परफेक्ट नाम है, उसका स्टेटमेंट है GSTR 1। ठीक है सर। GSTR 3B में कौन सा डेटा आता है सर? GSTR 3B में सर एक ये समरी स्टेटमेंट है, ऐसा आपने पढ़ाया था। इसमें क्या क्या आता है पता है सर? एक आउटवर्ड सप्लाई का डेटा आता है, साथ में इनवर्ड सप्लाई का भी डेटा आता है। अच्छा, आउटवर्ड का भी आता है और इनवर्ड का भी आता है। हाँ सर ये करेक्ट है। इसके साथ साथ आईटीसी का कुछ कैलकुलेशन करके हम पेमेंट करते हैं टैक्स का थ्रू GSTR 3B, correct है। तो अगर आप यहाँ पे देख रहे हो तो ये जो GSTR 1 है ये मैं थर्ड मंथ में फाइल कर रहा हूँ, मतलब सेल्स की डिटेल। पर GSTR 3B में समरी फॉर्म में मैं सेल्स की डिटेल ये मंथ में भी तो फाइल कर ही रहा हूँ। मतलब समझो अप्रैल से जून क्वार्टर है, गवर्नमेंट ने बोला जून क्वार्टर खत्म होगा तो उसके बाद क्या कर दो आप GSTR 1 file कर दो, मतलब सेल्स का डेटा हमको दे दो। बट अगर आप यहाँ पे देखोगे, यहाँ पे देखोगे तो मैं GSTR 3B में ऑलरेडी सेल्स का कुछ समरी तो समरी डेटा तो डाल रहा हूँ। हाँ सर बात तो सही है। तो ऐसी चीज़ थी कि भाई ये इससे बेटर मैं पहले से कैलकुलेट 3B के लिए कर ही रहा हूँ, उससे बेटर मैं GSTR 1 में ही डाल देता हूँ। GSTR 1 में डालने में लगता क्या, अगर टैली में प्रॉपर तरीके से मैंने अगर एंट्री मारा है तो मेरे को सिर्फ एंटर ही तो दबाना है, सीधा टैली के थ्रू पोर्टल पे चला जाता है GSTR 1 file होने के लिए। करेक्ट है। थोड़ा चेकिंग करना पड़ता है वो बात अलग है, बट और कुछ ज़्यादा ऐसे मेहनत का तो काम नहीं। ऑलरेडी मैं 3B के लिए सेल्स का डेटा दे ही रहा हूँ तो मैं 1 का भी वही टाइम पे कैलकुलेट करके मंथली कर दूंगा, और 1 का मंथली करूँगा तो सामने वाले को क्रेडिट का भी झंझट नहीं है कोई। करेक्ट है, यस सर। तो इसके लिए गवर्नमेंट ने एक नया स्कीम लेके आया कि अभी हम क्या बोल रहे हैं, GSTR 1 तो आप क्वार्टरली फाइल करते ही थे, अभी आप 3B भी क्वार्टरली फाइल करो, कोई दिक्कत नहीं है। जो GSTR 3B है वो भी आप क्या फाइल करो, क्वार्टरली फाइल करो, हमें कोई तकलीफ नहीं है। तो ये क्या हो गया, ये थोड़ा सा काम अपना इजी हो गया। बट इसके रिलेटेड ये ऑप्शनल स्कीम है। देखो तो सर आप बोलोगे जो पुराना सब पड़ा है तो सब कुछ बर्बाद हो गया, भाई नहीं, ये ऑप्शनल स्कीम है, वो रेगुलर स्कीम है। अगर आप चाहिए तो ये ऑप्शन एनरोल कर सकते हो, अगर आपको ये ऑप्शन नहीं चाहिए तो आप मत करो। करेक्ट है, वो सब सिस्टम ऐसे ही चलेगा। ये एक ऑप्शनल स्कीम है, जिसको ये स्कीम लेनी है वो ये स्कीम ले सकता है। Is it simple? Simple मतलब इंट्रोडक्शन समझा क्या थोड़ा बहुत मैं क्या बता रहा था? हाँ सर थोड़ा बहुत समझा, जो आपने बोला वो तो समझा, पर अभी तक आपने सिखाया नहीं है स्कीम क्या है। मैंने नहीं सिखाया ना, तो सिखाऊंगा तो समझेगा, टेंशन मत लो, ठीक है। तो कैसे इसका आपके मॉड्यूल में वे क्या दिया हुआ है उसके बारे में समझते हैं। देखो सबसे पहले आपका QRMP scheme जो है उसको किस हिसाब से दिया है, सबसे पहले उसके रिलेटेड इंट्रोडक्शन दिया है, इंट्रोडक्शन। उसके बाद 7 और पॉइंट दिए, 7 पॉइंट दिए हैं, जिसको मैंने पार्ट ए और पार्ट बी में जानबूझ के डिवाइड किया है, जैसे जैसे चीज़ें छोटी छोटी होती है वैसे चीज़ें याद हो जाती है। पार्ट ए में क्या क्या तीन चीज़ें हैं, ये जो Q R M P scheme है उसका G S T R, एक सेकंड, G S T R one पे क्या इफेक्ट आएगा, G S T R two A and two B पे क्या इफेक्ट आएगा, मतलब बेसिकली वो I T C वाले पे क्या इफेक्ट आएगा, और G S T R three B पे क्या इफेक्ट आएगा। करेक्ट है। पहले इंट्रोडक्शन पढ़ लेंगे, फिर वन पे क्या इफेक्ट आएगा, टू ए टू बी पे क्या इफेक्ट आएगा, थ्री बी पे क्या इफेक्ट आएगा। करेक्ट है। फिर बात करेंगे मंथली पेमेंट ऑफ टैक्स कैसे होगा, मंथली पेमेंट ऑफ टैक्स कैसे होगा, इंटरेस्ट होगा तो वो कैसे लगेगा क्योंकि क्वार्टरली है ना, लेट फीस होगा तो कैसे लगेगा, और अगर एक्सटेंशन वगैरह देना होगा तो कैसे देंगे। बस इतना पढ़ना है Q R M P V scheme में। सबसे पहले इंट्रोडक्शन पढ़ना है। इंट्रोडक्शन में क्या पढ़ेंगे, वही पढ़ेंगे कितना टर्नओवर होगा तो ये एप्लीकेबल होगा, कब छोड़ सकते हो, कब ले सकते हो, ये सब बातें। G S T R one पे क्या इफेक्ट आएगा, टू ए टू बी पे क्या इफेक्ट आएगा, थ्री बी पे क्या इफेक्ट आएगा, मंथली पेमेंट कैसे होगा, इंटरेस्ट का पेमेंट कैसे होगा, लेट फीस का क्या स्टेटस रहेगा, और लास्ट में क्या देखा एक्सटेंशन वगैरह होगा तो क्या होगा। Is it okay? Yes sir. उससे पहले कुछ प्रोसीजरल अमेंडमेंट किए हैं रिटर्न वाले चैप्टर में। ये वाले चैप्टर जो है ना, ये जो मैंने ये वाला पार्ट बताया ना, ये वाला अमेंडमेंट कहाँ दिया हुआ है, ये वाला अमेंडमेंट जो अलग से पीडीएफ दिया था ना स्टैट्यूटरी अपडेट वाला, उसमें दिया है। और ये जो प्रोसीजरल कुछ अमेंडमेंट मुझे नहीं लगता है, कुछ बोल नहीं सकते, पर एग्जाम के लिए इसमें क्या किया है, सिर्फ कुछ प्रोसीजर्स चेंज किए हैं। जैसे पहले बोला हुआ था कि आपको G S T R three B का रिटर्न जो है वो बीस तारीख तक करना है, अभी वहाँ पे लिख दिया बीस तारीख या फिर ऐसी डेट जो हम प्रिस्क्राइब करेंगे वहाँ तक, मतलब ऐसे कुछ अमेंडमेंट है। तो हम लोग कंपोजिशन वालों के लिए क्या होगा, वैसे कुछ अमेंडमेंट आए हैं तो वो पहले डिस्कस कर लेंगे। ये जो रिटर्न फाइलिंग वाला चैप्टर है ना आपका मॉड्यूल का, उसका जो लास्ट पेज है, एकदम लास्ट पेज है, उसमें ये अमेंडमेंट दिए हुए हैं। ठीक है, ये वाले जो मैं सबसे पहले कुछ पाँच दस मिनट में फटाफट कवर करा दूंगा और उसके बाद मैं ये स्कीम स्टार्ट करूंगा, उसके ऊपर आएंगे। करेक्ट है, करेक्ट है सर। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले वो अमेंडमेंट्स के ऊपर आ जाता हूँ। ये वाला डॉक्यूमेंट जो है वो अमेंडमेंट वाले नोट्स है उसके साथ ही आपको मिल जाएगा। कहाँ मिलेगा? Telegram channel पे मिलेगा, ऑब्वियस सी बात है। वेबसाइट के फ्री रिसोर्स में भी पड़ा है, पर टेलीग्राम से ले लो, ईजी पड़ेगा। ये इसके लास्ट जो पार्ट है ना, इसमें अमेंडमेंट इन स्टडी मटेरियल जो मैंने दिया है, ये Part 1, Part 2 और पार्ट थ्री, तीन बेसिक से अमेंडमेंट है जिसके बारे में मैं अभी आपको डिस्कस करा लेता हूँ। तो आपका क्या होगा, यहाँ से कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा।
देखो सबसे पहले part 1 amendment in study material, part 1 section 39(1। Section 39(1 क्या था? G S T R three B था, करेक्ट है। पेन चेंज कर लेता हूँ, ठीक है। G S T R three B जो था वो सेक्शन 39(1 था। एग्जिस्टिंग प्रोविजन क्या था? एवरी रजिस्टर्ड पर्सन, जो भी रजिस्टर्ड पर्सन है other than input service distributor, NRTP, composition tax payer, 51 52 क्या है, TDS TCS, for every calendar month, हर मंथ के लिए या पार्ट के लिए क्या करेंगे? फर्निश करेंगे। क्या फर्निश करेंगे? In such form and manner as may prescribe, return file करेंगे, इलेक्ट्रॉनिकली फाइल करेंगे, इनवर्ड सप्लाई का, आउटवर्ड सप्लाई का of good services and both, जिसके ऊपर आईटीसी जो भी आ रहा है, टैक्स जो भी भरने आ रहा है या टैक्स जो भी भर रहे हैं उसका डिटेल जाएगा, and such other particulars as may be prescribe on date. क्या लिखा था पहले? लिखा था twentieth of the month succeeding such calendar month और पार्ट देयर ऑफ, मतलब क्या ये जुलाई चल रहा है तो अगस्त के 20 तक आपको क्या करना पड़ेगा, रिटर्न भरना पड़ेगा। ये प्रोविजन था पहले, करेक्ट है। अभी क्या प्रोविजन कर दिया, अभी सेम सेक्शन 39(1 में कुछ चेंज किए हैं। क्या चेंज किए? ये 20 तारीख वाला पार्ट निकाल दिया है, उसकी जगह लिखा है कि हम जब बताएंगे तब आपको फाइल करना पड़ेगा, क्योंकि अभी वो क्वार्टरली वाला भी स्कीम आ रहा है ना। तो every registered person other than ISD, NRTP, composition, section 51, section 52 shall for every calendar month और पार्ट देयर ऑफ क्या करेंगे, फर्निश करेंगे in form and manner as may be prescribe, return file करेंगे इलेक्ट्रॉनिकली, इनवर्ड आउटवर्ड सप्लाई का डिटेल देंगे, आईटीसी का डिटेल देंगे, टैक्स का डिटेल देंगे, ठीक है, या सच अदर पर्टिकुलर जो भी मांगा है उसका डिटेल देंगे। कब तक देंगे? Within such time as may be prescribe, जो हम टाइम बोलेंगे उतने टाइम के अंदर अंदर आप ये सब का क्या दे दोगे, हमें डिटेल दे दोगे। प्रोवाइडेड दैट गवर्नमेंट में on recommendation of council, proviso डाला है, मतलब एक एक्सेप्शन डाला है कि अगर काउंसिल रिकमेंड करता है तो गवर्नमेंट क्या करेगा, नोटिफाई करेगा कुछ ऐसे लोगों को, कुछ ऐसे क्लास ऑफ रजिस्टर्ड पर्सन को जो क्या करेंगे, रिटर्न हर क्वार्टर में फाइल करेंगे। जो Q R M P scheme में आने वाले ना, वो क्या करेंगे, रिटर्न हर क्वार्टर में फाइल करेंगे, subject to such condition and restriction as may be specified. ये स्पेसिफाई कहाँ किया है हम आगे देखेंगे, वहां पे स्पेसिफाई किया। सिंपल है क्या भाई? यस सर, ये तो सिंपल है सर, समझ, समझ गया पूरा, कोई दिक्कत की बात नहीं है। कुछ नहीं किया, बस वो डेट हटा दिया जो पहले 20 तारीख दिया हुआ था, वो क्या कर दिया है, बोला है कि 20 तारीख नहीं, हम जब बताएंगे तब करेंगे। और एक प्रोवाइजो ऐड किया है, प्रोवाइजो में बोला है कि कुछ लोगों को हम नोटिफाई करेंगे जो क्या करेंगे, क्वार्टरली रिटर्न फाइल करेंगे। ठीक है सर, ये अभी आप क्या करो, आपको 10 सेकंड का टाइम देता हूँ, पॉज करके फटाफट फटाफट इसको रीड कर लो, तो ज़्यादा बड़ी बात नहीं है, आराम से हो जाएगा, फटाफट कर लो, ठीक है। ये पहला अमेंडमेंट है।
ठीक है, अभी सेकंड पार्ट पे आते हैं। सेकंड अमेंडमेंट में, सेकंड अमेंडमेंट किसमें हुआ है, कंपोजिशन टैक्स पेयर वालों का अगर पता रहेगा तो रिटर्न कब फाइल होता था, रिटर्न फाइल होता था एनुअली, करेक्ट, बट टैक्स पे करना पड़ता था क्वार्टरली इन CMP 08। याद है GST CMP 08 में क्या करना पड़ता था, टैक्स पे करना पड़ता था क्वार्टरली और रिटर्न एनुअली फाइल करना पड़ता है। ये अमेंडमेंट एग्जाम पर्सपेक्टिव के लिए इतना कोई काम का नहीं है, फिर भी मैं बता देता हूँ क्या है। Registered person paying tax under section 10 shall for each quarter और पार्ट देयर ऑफ, क्या करेंगे, फॉर्म एंड मैनर जो दिया है इलेक्ट्रॉनिकली टर्नओवर दिखाएंगे, सप्लाई गुड्स एंड सर्विस दिखाएंगे, tax payable and paid within eighteen आपको क्या करना है, टैक्स का पेमेंट करना है और रिटर्न भी फाइल कर देना है क्वार्टरली। पर आप तो बोलोगे सर हमने पढ़ा था, आपने भी पढ़ाया था कि रिटर्न एनुअली फाइल करना होता है, यहाँ पे क्वार्टरली कैसे दिया हुआ है, तो उसका रीज़न है। उसका रीज़न क्या है, ध्यान से सुनो। सेक्शन 148 है CGST का, आगे है आपके सिलेबस में नहीं है, जो क्या बोलता है, कुछ लोगों को एग्जेम्प्ट करता है कि आपको कुछ प्रोविजन का कंप्लाइज नहीं करना है तो भाई हम क्या करते हैं, आपको छूट देते हैं। उसमें एक नोटिफिकेशन इशू किया था और उसमें कंपोजिशन टैक्स पेयर वालों को ये बोला था कि आप क्वार्टरली नहीं फाइल करोगे तो भी चलेगा, आप कब कर दो, एनुअली रिटर्न फाइल कर दो, समझ रहे हो। तो उसी को बस वो नोटिफिकेशन को एक्ट में डाल दिया। यही अमेंडमेंट है कि रजिस्टर्ड पर्सन जो क्या करता है, सेक्शन 10 में ऑप्ट किया हुआ है, मतलब कंपोजिशन टैक्स पेयर है, वो क्या करेगा फॉर ईच फाइनेंशियल ईयर और पार्ट देयर ऑफ। यहाँ पे क्या लिखा था, फॉर ईच क्वार्टर और पार्ट देयर ऑफ, यहाँ पे क्या लिखा है, फॉर ईच फाइनेंशियल ईयर, ठीक है। इलेक्ट्रॉनिकली फाइल करेगा, क्या करेगा, रिटर्न करेगा, टैक्स वगैरह का सब डिटेल डालेगा या कोई और अदर फॉर्म एंड मैनर जो हम बताएंगे उस हिसाब से विद इन सच टाइम प्रिस्क्राइब में क्या करेगा, रिटर्न फाइल करेगा। बेसिकली चेंज क्या हुआ, यहाँ पे क्वार्टर था, यहाँ पे फिनेंशियल ईयर कर दिया। पहले से यही था, मतलब इसका यही होता था, पर कुछ एम्बिग्यूइटी ना हो, अननेसेसरी का बाद में कोर्ट वोर्ट का कुछ प्रॉब्लम ना हो, कानून में ही डाल दिया, ठीक है। ये Part 2 में चेंज है। पार्ट 3 सेक्शन 39(7 में क्या होता है, टैक्स पेमेंट के बारे में बात होती है। तो हर एक रजिस्टर्ड पर्सन जो रिक्वायर है फर्निश करना रिटर्न GSTR 3B में कंपोजिशन स्कीम वाला, आ, आपका TDS वाला, NRTP वाले, ये लोग shall pay to government tax due as per such return not later than the last day on which he is required to furnish return. यहाँ पे क्या लिखा है, यहाँ पे बहुत ही सिंपल सी बात लिखी है। क्या सिंपल सी बात लिखी है कि अगर आप ये 39(1 में, 39(2 में, 39(3 में या 39(5 में रिटर्न फाइल करते हो तो आपको टैक्स कब तक जमा दे, करा देना है, लास्ट डेट क्या है टैक्स जमाने की, जमा कराने की, जब आप रिटर्न फाइल करते हो तब तक आपको क्या कर देना है, टैक्स जमा करा देना है।
पर अभी आपको पता है ये क्वार्टरली रिटर्न वाला कुछ स्कीम लेके आए हैं, तो यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, कुछ तो लिखना पड़ेगा ना। तो यहाँ पे क्या लिखा है, every registered person who is required to furnish a return under section 39(1) other than the person referred to in the proviso thereto. Proviso 39(1) में प्रोवाइजो क्या डाला था कि कुछ लोगों को हम लोग क्वार्टरली रिटर्न फाइलिंग करने का फैसिलिटी देते हैं, उसको छोड़ के बाकी सब 39(1 वाले मतलब पहले वाले 39(3) 39(5) shall pay to government tax due as per such return not later than the last day on which he is required to furnish such return. But उसके दो प्रोवाइजो डाल दिए, मतलब ये सेक्शन 39(7 में क्या किए हैं, दो नए प्रोवाइजो ऐड किए हैं। सबसे पहला प्रोवाइजो क्या ऐड किया है कि provided that every registered person furnishing pay return under section 39(1) shall pay to the government the tax due taking into account inward outward supply of goods services both ITC availed, tax payable या फिर टैक्स जो भी पे कर दिया है, particulars during a month in such form and manner and within such time as may be prescribed. हम बताएंगे, फॉर्म बताएंगे, हम बताएंगे मैनर बताएंगे, हम बताएंगे टाइम बताएंगे, तब तक आपको क्या कर देना है, इसका काम कर देना है। Provided further that registered person जो कंपोजिशन स्कीम लेता है वो गवर्नमेंट को टैक्स पे करेगा, क्या क्या ये सब डिटेल डालेगा, इनवर्ड सप्लाई आउटवर्ड सप्लाई वगैरह का, टैक्स का, and such other particulars during a quarter, quarter में in such form such manner such time as may be prescribe. यहाँ पे कुछ फॉर्म मैनर टाइम वगैरह कुछ नहीं दिया, वो कहाँ पे दिया, ऊपर जो अभी हम लोग स्कीम पढ़ना स्टार्ट करेंगे ना वहाँ पे सब कुछ फॉर्म मैनर टाइम सब दिया हुआ है, करेक्ट है। यहाँ पे क्या बोला है, यहाँ पे बोल दिया है, एक्ट में अमेंड कर दिया कि हम जो फॉर्म मैनर बताएंगे, जिसको क्वार्टरली स्कीम लेना है उसको वो फॉर्म मैनर के अंतर्गत बोलते हैं ना, उसके अंदर जो भी हमने बताया उस हिसाब से कंप्लाई करना पड़ेगा। Is it simple? तो आप क्या काम करो सर, आप यहाँ से लेके 30 सेकेंड का टाइम देता हूँ, पॉज करके यहाँ से लेके यहाँ तक पढ़ लो, कुछ नहीं समझ रहा तो कमेंट करो, मैं आंसर दे दूंगा, ठीक है। स्टार्ट करते हैं QRMP scheme के बारे में। सबसे पहले इंट्रोडक्शन के ऊपर आ जाते हैं। इंट्रोडक्शन एंड एलिजिबिलिटी दोनों Part 1 में आएगा। एलिजिबिलिटी मतलब आप कब एलिजिबल हो गए QRMP scheme लेने के लिए, करेक्ट है। तो ये दोनों क्या है, ये दोनों सिमिलर टाइप की चीज़ें रहेगी, एलिजिबिलिटी एंड इंट्रोडक्शन। इसके बाद हम लोग GSTR 1 में क्या इफेक्ट आएगा, GSTR 2 में क्या आएगा, GSTR 3B में क्या आएगा, ये कर देंगे। उसके बाद पेमेंट कैसे होगा मंथली, वो बड़ा पार्ट है, बाकी बचे हुए तीन पार्ट तो एक पेज में तीनों खत्म हो जाएंगे, मतलब छोटे छोटे, ठीक। तो सबसे पहले इंट्रोडक्शन पे आ जाते हैं। With effect from first of Jan 2021।
फर्स्ट जैन 2021 से एक Q R M P scheme करके स्कीम लाई गई जो कि इंट्रोड्यूस हुई है। क्यों इंट्रोड्यूस हुई है? ट्रेड फैसिलिटेशन करने के लिए, in order to ease of doing business. मतलब या तो ट्रेड को फैसिलिटेट करेंगे ताकि क्या होगा, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस बढ़ेगा। इसकी वजह से हम आपके लिए क्या लेके आए हैं, फर्स्ट जैन 2021 से Q R M P scheme लेके आए हैं। First point. Second point, Q R M P जो स्कीम है वो क्या है, ऑप्शनल स्कीम है। आपको लेना है तो लो, नहीं लेना है तो मत लो। काइंड ऑफ वो प्रिजम्पटिव टैक्सेशन होता था ना किसमें, अपना इनकम टैक्स में, पीजीबीपी में, कुछ ऐसा बोल सकते हैं कि भाई ऑप्शनल है, आपके ऊपर है, आपको लेना है तो लो, नहीं लेना है तो मत लो। इंट्रोड्यूस किया है किसके लिए, स्मॉल टैक्स पेयर के लिए, जिनका एग्रीगेट एनुअल टर्नओवर कितना है, up to 5 crore in current and preceding financial year to furnish their returns on quarterly basis while paying their tax on monthly basis. इसमें क्या क्या पॉइंट आए? सबसे पहले आया पॉइंट कि आपका ऑप्शनल है, सर इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, हमें समझ गया। सेकेंड पॉइंट आया कि आपका aggregate annual turnover, aggregate annual turnover का वही मतलब है जो कंपोजिशन स्कीम में था। मैं हूं, मेरी तरफ से बाहर के साइड कोई भी सेल्स आउटवर्ड सप्लाई हो रहा है वो सब कुछ आएगा, भले ही वो नॉर्मल सप्लाई हो, टैक्सेबल हो, नॉन टैक्सेबल हो, एग्जेम्प्ट हो, एक्सपोर्ट हो, कुछ भी हो, मेरे साइड से मेरे बाहर की तरफ जो भी जा रहा है वो यहाँ पे अकाउंट होगा। बट क्या काउंट नहीं होगा, आरसीएम में जो मेरी तरफ आता है और मैं जिसके ऊपर टैक्स भरता हूँ वो नहीं आएगा। उसके बाद क्या नहीं आएगा, कोई तरीके का GST का अमाउंट नहीं आएगा उसमें। फिर टीसीएस इनकम टैक्स वाला नहीं आएगा, करेक्ट है। ये एग्रीगेट टर्नओवर का वो आप कंपोजिशन स्कीम में वो मैराथन में देख लोगे, आपको पता चल जाएगा, सेम है। ये हो गया। फिर बात करते हैं ये वाला पॉइंट क्या हुआ, एग्रीगेट एनुअल टर्नओवर कितना होना चाहिए, अप टू 5 करोड़ होना चाहिए, अप टू 5 करोड़ होगा in preceding financial year and current financial year. इसका मतलब क्या है, देखो अभी मैं यहाँ पे बैठा हूँ ये साल में, तो मुझे पिछले साल का देखना है, 5 करोड़ क्रॉस नहीं हुआ था तो मैं ले सकता हूँ। फिर सर ये साल की क्या बात हुई, समझो वो टाइम पे मेरा 5 करोड़ पिछले साल का क्रॉस नहीं था और मैंने क्या ले लिया, क्यूआरएमपी स्कीम ले लिया। अब चलते चलते दिसंबर आया और दिसंबर में क्या हो गया, मेरा 5 करोड़ एक्सीड हो गया, ये साल का टर्नओवर 5 करोड़, एग्रीगेट टर्नओवर पाँच, 5 करोड़ से ज़्यादा हो गया, तो मैं क्या हो जाऊंगा, क्यूआरएमपी स्कीम्स के लिए इनएलिजिबल हो जाऊंगा और मेरे को वहां से क्या करना पड़ेगा, नॉर्मल रिटर्न फाइल करने पड़ेंगे। सिंपल है। Yes, to furnish their returns on quarterly basis while paying their tax on a monthly basis. आपको रिटर्न क्या करने पड़ेंगे, क्वार्टरली बेसिस फाइल करने पड़ेंगे, टैक्स क्या देना पड़ेगा, मंथली बेसिस देना पड़ेगा। सेकंड पॉइंट क्लियर है। पहले पॉइंट में कुछ नहीं था, सिर्फ 1/1/2021 याद रखना है। सेकंड पॉइंट में पता चला ऑप्शनल है।
लिमिट पता चले पाँच करोड़, इसमें डेढ़ करोड़ वगैरह कुछ नहीं है, जो पहले था ना G S T R one, वो यहाँ कुछ नहीं है, सबके लिए पाँच करोड़ है। पाँच करोड़ पिछले साल का भी देखना है और ये साल भी पाँच करोड़ से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, करेक्ट है, ये पता चला। और वो बाद में पता चल गया क्वार्टरली रिटर्न है और मंथली पेमेंट है, वो तो पता चला। फिर थर्ड पॉइंट कुछ नहीं बोलता, थर्ड पॉइंट सिंपल सी बात बोलता है कि चार G S T R three B आपको देने पड़ेंगे और चार G S T R one देने पड़ेंगे, मतलब क्वार्टरली हर तीन महीने का एक G S T R one, एक G S T R three B, तो उस हिसाब से क्या हो जाएंगे, चार G S T R three B हो जाएंगे, चार G S T R one हो जाएंगे। और उसके साथ साथ एक और फैसिलिटी है इनवॉइसिंग फाइलिंग फैसिलिटी I I F, जो आपको I F F provide किया जाएगा अंडर दिस स्कीम। ये क्या होता है, ये G S T R one को सपोर्ट करने के लिए कुछ लेके आए हैं और ये भी ऑप्शनल है। जब G S T R one वाला पार्ट कराऊंगा तब बता दूंगा, कुछ नहीं है भाई, सिंपल सी चीज़ है। अगर आपको चाहिए तो आप ये फैसिलिटी यूज़ करके कुछ इनवॉइस दिखाना चाहो तो यहाँ पे दिखा सकते हो। फिर ये तीनों पॉइंट जो है, ये तीनों पॉइंट सेम चीज़ के बारे में बात करते हैं। क्या बात करते हैं मैं आपको कुछ चीज़ बताना चाहूँगा, ये इंपॉर्टेंट है। अगर आपको पता होगा जो कंपोजिशन स्कीम था, याद है क्या कंपोजिशन स्कीम सेक्शन टेन वाला पढ़ा था। अगर एक ये पैन है, समझो ये पैन नंबर के तौर पे मैं महाराष्ट्र में बैठा हूँ, यहाँ पे एक ब्रांच रजिस्टर्ड है, राजस्थान में एक ब्रांच रजिस्टर्ड है और गुजरात में एक ब्रांच रजिस्टर्ड है, ठीक है, अलग अलग GST नंबर है तीनों के। तो मैं ये बात कर रहा हूँ कि अगर कंपोजिशन स्कीम मुझे महाराष्ट्र के लिए लेना होगा तो आपको पता है मुझे राजस्थान के लिए भी लेना होगा, मुझे गुजरात के लिए भी लेना होगा। ऐसा नहीं कर सकता कि मैं महाराष्ट्र के लिए कंपोजिशन लेना चाहूँगा पर राजस्थान के लिए नहीं लेना चाहूँगा, ऐसा पॉसिबल है क्या? ऐसा बिल्कुल पॉसिबल नहीं है। But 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 ये क्यू आर एम पी जो स्कीम है ना, इसमें गवर्नमेंट ने क्या बोला, इसमें गवर्नमेंट ने ये बोला है कि अगर आप चाहो तो महाराष्ट्र के लिए Q R M P scheme लो, राजस्थान और गुजरात के लिए नहीं लोगे चलेगा, हमें कोई दिक्कत नहीं है। राजस्थान के लिए लेना चाहते हो लो, महाराष्ट्र गुजरात के लिए नहीं लोगे हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता। गुजरात के लिए लेना चाहते हो, राजस्थान के लिए लेना चाहते हो, महाराष्ट्र के लिए नहीं लेना चाहते, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मतलब यहाँ पे पैन बेसिस पे आपको स्कीम नहीं दिया जा रहा, ये आपको GST नंबर के बेसिस पे दिया जा रहा है कि आपको जिस GST नंबर के सामने ये स्कीम लेना है तो वो ले सकते हो, जिसके सामने नहीं लेना उसके सामने नहीं ले सकते, करेक्ट है। तो वही यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आपको ध्यान रखना चाहिए। तो आप एक जगह ले सकते हो, दूसरी जगह नहीं ले सकते। तो यहाँ पे क्या बोला गया, opting for Q R M P scheme is in GST wise. आपका क्या GST नंबर के हिसाब से आप क्यू आर एम पी स्कीम को ले सकते हो। Distinct person can avail Q R M P scheme option for one or more G S T GSTINs। मतलब क्या है कि डिस्टिंक्ट पर्सन का मतलब क्या है, एक ही पैन के अंडर अलग अलग जो ऑर्गेनाइजेशन रजिस्टर्ड होती है वो डीम्ड डिस्टिंक्ट पर्सन माने जाते हैं। तो डिस्टिंक्ट पर्सन भले ही एक बंदा ले रहा है क्यू आर एम पी, दूसरा नहीं ले रहा है तो चल जाएगा। It implies that some GST number for PAN can opt for QRMP scheme and remaining may not opt for said scheme, तो चल जाएगा। Is it okay? Yes sir. तो यहाँ तक समझा क्या? यहाँ तक कोई दिक्कत है? मेरे हिसाब से तो नहीं होना चाहिए।
तो मैं ये इतना पार्ट क्या कर देता हूँ, यहाँ से जो मैंने कुछ भी किया है वो निकाल देता हूँ और आप फटाफट ही क्या करो, रीड कर दो। पहला इंट्रोडक्शन वाला पार्ट, इंट्रोडक्शन में क्या ध्यान रखना है, one one two thousand twenty one ध्यान रखना है, फिर ऑप्शनल रिटर्न फाइलिंग वाला ध्यान रखना है, पाँच करोड़ ध्यान रखना है, ये पिछले साल भी ये साल भी, आ, फिर मंथली वो तो पता है आपको, क्वार्टरली मंथली तो नाम से ही पता चल जाता है। आ, बाद में आपको ये ध्यान रखना इंपॉर्टेंट है कि भाई GST नंबर के हिसाब से आपको क्या मिलेगा, स्कीम मिलेगा, ना कि पैन नंबर के हिसाब से मिलेगा। दस सेकंड का टाइम देता हूँ, पढ़ लीजिए, फिर आगे बढ़ते हैं। चाहिए तो साथ में लिख दो, नहीं तो कोई बात नहीं, इसका प्रिंट ले लेना, एक ही बात है। नेक्स्ट आते हैं एलिजिबिलिटी ऑफ QRMP scheme. किस पे आते हैं, एलिजिबिलिटी के ऊपर आते हैं कि कौन एलिजिबल होगा QRMP स्कीम के लिए। तो यहाँ तक तो जो ऊपर पढ़ा था वही लिखा हुआ है कि जो रजिस्टर्ड पर्सन जिसका एग्रीगेट टर्नओवर कितना है, पाँच करोड़ तक है, प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर में जिसने ऑप्ट किया है, मतलब जिसने ऑप्शन को एक्सरसाइज किया है, वो क्या करेगा, क्वार्टरली रिटर्न फाइल करेगा, मंथली पेमेंट करेगा। Under QRMP scheme classes of person who shall furnish a return for every quarter from Jan twenty one, मतलब one one two thousand twenty one से ये स्कीम आया ना, तो वहाँ से ये ऑप्शन एक्सरसाइज कर सकते हो और पे टैक्स कर सकते हो हर मंथ, करेक्ट है। For computing aggregate turnover of पाँच करोड़, जो डिटेल आप अपने रिटर्न में डालोगे पिछले साल, वो सब चीज़ें क्या हो गए, काउंट हो गए। सिंपल है। यहाँ तक तो जो ऊपर पड़ा था वही लिखा है। अभी यहाँ पे सबसे पहला पॉइंट क्या है, कुछ कंडीशन एंड रेस्ट्रिक्शन में पहली कंडीशन है कि अगर आप QRMP स्कीम लेना चाहते हो तो जिस क्वार्टर के आप लेना चाहते हो, जैसे आप लेना चाहते हो जुलाई से लेके सितंबर तक के, तो इसके पहले वाला मंथ जो है जून मंथ, उसका आपको रिटर्न फाइल किया होना कंपलसरी होना चाहिए। अगर नहीं किया तो पहले जाके रिटर्न फाइल करके आओ, लेट फीस वगैरह जो भी है वो पे करके आओ, फिर यहाँ पे आना, उससे पहले यहाँ मत आना। तो registered person shall not be eligible to opt for QRMP scheme if he has not furnished the last return due on the date of exercising of such option. Example दिया है, registered person intending to avail QRMP scheme for July to September quarter is exercising his option. कब एक्सरसाइज कर रहा है वो अपने को मतलब नहीं है। He must have furnished the return for the month of June. उसने जून तक मंथ का क्या किया रहना चाहिए, रिटर्न फाइल किया होना चाहिए, उसके बाद ही वो क्या कर सकता है, ये वाला QRMP स्कीम ले सकता है। पहला कंडीशन सिंपल है कि रजिस्टर्ड पर्सन जो है वो एलिजिबल है QRMP लेने के लिए, एलिजिबल नहीं है if he has not furnish his return due on the date of exercising of such option. Clear है? यस सर, पहला पॉइंट क्लियर है। फिर बात किया है कि manner of exercising of option, आप किस मैनर से आपका जो भी ये आपको स्कीम का ऑप्शन दिया हुआ है आप एक्सरसाइज कर सकते हो, मतलब कब तक कर सकते हो। तो आपको ये ध्यान रखना है। देखो क्वार्टर कौन सा है, हम लोग एग्जाम्पल लेते हैं जुलाई।
अगस्त और सितंबर, ये क्वार्टर है। इससे पहले मंथ क्या आता है, जून आता है, उससे पहले क्या आता है, मई आता है। तो आप ये कौन सी डेट तक ये ऑप्शन एक्सरसाइज कर सकते हो, तो उसके रिलेटेड पढ़ते हैं। ये यहाँ पे यही लिखा है कि आप कौन से टाइम पीरियड में ये बता सकते हो कि मुझे जुलाई से लेकर सितंबर मंथ से क्या करना है, Q R M P scheme में आना है, तो आप कब तक बता सकते हो उसके बारे में बताया। तो registered person intending to opt for Q R M P scheme for any quarter क्या करेगा, इंडिकेट करेगा उसका preference for furnishing of return on quarterly basis from, यहाँ से ये इंपॉर्टेंट है, from first day of second month of preceding quarter till the last day of first month of a quarter for which option is being exercise. Sir क्या बोला, कुछ नहीं समझा। तो भाई बहुत ही सिंपल है, आपको ऑप्शन यहाँ पे टाइम लिमिट दिया है कि आप ये टाइम से लेके ये टाइम तक क्या कर सकते हो, ऑप्शन एक्सरसाइज कर सकते हो। तो क्या टाइम दिया है, first day of second month of the preceding quarter. ये कौन सा क्वार्टर है आपका, है जुलाई अगस्त सितंबर क्वार्टर। इससे पिछला क्वार्टर कौन सा रहेगा, अप्रैल मई जून क्वार्टर रहेगा, करेक्ट है। तो यहाँ पे बोला है जो second month of preceding quarter है, प्रीसीडिंग क्वार्टर अप्रैल मई जून है, उसका सेकंड मंथ कौन सा है, मई मंथ है, करेक्ट है। तो मई मंथ का first day, first day of second month of preceding quarter, तो मतलब जो फर्स्ट मई है, फर्स्ट मई ले लिया, करेक्ट है सर। यहां से लेके कब तक आप ऑप्शन एक्सरसाइज कर सकते हो, for last day of first month of a quarter for which option is being exercise. कौन से क्वार्टर का ऑप्शन एक्सरसाइज होने वाला है, जुलाई अगस्त सितंबर का होने वाला है। तो जुलाई मंथ जो कि फर्स्ट मंथ है उसका लास्ट डेट, लास्ट डेट क्या होगा, थर्टी फर्स्ट जुलाई होगा। तो यहां से लेके फर्स्ट मई से लेके थर्टी फर्स्ट जुलाई तक आप क्या कर सकते हो, जुलाई अगस्त सितंबर मंथ का आ, स्टार्ट करने वाले हो। तो यहाँ से आप क्या कर सकते हो, फर्स्ट मई से लेके थर्टी फर्स्ट जुलाई तक आप ऑप्शन के लिए एक्सरसाइज कर सकते हो, अप्लाई कर सकते हो। क्या बोला, जो क्वार्टर का लेना है, जो क्वार्टर का लेना है, समझो जुलाई अगस्त सितंबर का लेना है अपने एग्जांपल में, तो उसके पिछले क्वार्टर का जो सेकंड मंथ था उसका फर्स्ट डेट, तो मई सेकंड मंथ था, उसका फर्स्ट डे क्या था, फर्स्ट ऑफ मई। वहां से लेके जो क्वार्टर लेना है उसके फर्स्ट मंथ का लास्ट डेट, तो थर्टी फर्स्ट ऑफ जुलाई, सिंपल है। तो यहाँ पे वही मेरा एग्जाम्पल ही यहाँ पे लिखा हुआ है। आ, फिर बात करते हैं हाउएवर, अगर आप एक बार ये ऑप्शन ले लेते हो तो फिर आपको बार बार बताने की ज़रूरत नहीं है, हर टाइम आपको ये ऑप्शन एक्सरसाइज नहीं करना, ज़िंदगी में एक बार ही करना है। कर लिया मतलब ये इंप्लाइड है कि अभी आप एक यू आर एम पी में ही रहोगे, अभी आप आने वाले आने जाने वाले नहीं हो, आप एक जगह पे टिकने वाले हो। However, where such option has been exercised once, said registered person shall continue to furnish the return on quarterly basis for future tax period unless he becomes ineligible, मतलब आप इसके लिए एप्लीकेबल रहोगे पर उसके दो एक्सेप्शन है। अगर आप इनएलिजिबल बन गए स्कीम के लिए, इनएलिजिबल का मतलब क्या है, आपका पाँच करोड़ समझो क्रॉस हो गया तो भाई आप इनएलिजिबल बन गए। तो अगर आप इनएलिजिबल बन गए तो आपको निकलना पड़ेगा, या फिर आपने खुद ने ऑप्ट किया है कि भाई मुझे यहाँ पे नहीं रहना, मुझे मंथली रिटर्न फाइल करना है, तो भी आपको यहाँ से निकाल दिया जाएगा। मतलब अगर आप ऑप्ट करोगे या फिर आप इनएलिजिबल होगे तो ही निकाला जाएगा, नहीं तो आप इसमें ही चलते रहोगे चलते रहोगे, कोई दिक्कत की बात नहीं है। समझे? यहाँ पे मैंने क्या बताया, सबसे पहले इंट्रोडक्शन के चार पांच पॉइंट बताए थे, कुछ बेसिक पॉइंट। उसके बाद बताया मैंने कि पिछले महीने का आपको रिटर्न फाइल करना ज़रूरी है, सबसे पहले पिछले महीने का रिटर्न फाइल करना ज़रूरी है। उसके बाद मैंने बताया कि कब तक आपको ऑप्शन एक्सरसाइज करना है। तो पिछला क्वार्टर था उसका सेकंड मंथ था ना, उसका फर्स्ट डे से लेके ये क्वार्टर का फर्स्ट मंथ का लास्ट डे तक, करेक्ट है। आप क्या कर सकते हो, ऑप्शन एक्सरसाइज कर सकते हो। पर अगर एक बार ये ऑप्शन ले लेते हो, अगर आप एक बार ये ऑप्शन ले लेते हो तो आप हमेशा इसी ऑप्शन में चलोगे, एक्सेप्ट आप इनएलिजिबल हो गए या फिर आपका इच्छा हो गई कि मुझे क्या करना है, अभी मंथली रिटर्न में जाना है। सिंपल है। यस, नेक्स्ट आते हैं option of QRMP scheme to lapse. क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन जो था आपने QRMP स्कीम लेने का, वो लैप्स मतलब क्या, खत्म हो जाएगा। कब खत्म होगा? अगर आपका एग्रीगेट टर्नओवर पाँच करोड़ से क्रॉस हो जाता है, कोई भी क्वार्टर में क्रॉस हो जाता है तो वो क्वार्टर तक ही आप ले सकते हो। उसके बाद आप क्या हो जाओगे, इनएलिजिबल हो जाओगे for furnishing return on quarterly basis from first month of succeeding quarter. अगले महीने क्वार्टर का जो भी पहला मंथ है वहां से आपको नॉर्मल रिटर्न फाइल करना पड़ेगा। He shall opt for furnishing of return on a monthly basis. अगर वो चाहे तो वो क्या कर सकता है, मंथली बेसिस पे रिटर्न फाइल करने का ऑप्ट कर सकता है। इलेक्ट्रॉनिकली करेगा फ्रॉम फर्स्ट मंथ, ये first month of the quarter succeeding the quarter during which aggregate turnover exceed पाँच करोड़। जब उसका एग्रीगेट टर्नओवर कितना पाँच करोड़ क्रॉस हो जाता है तो वो क्वार्टर के ख़त्म होने के बाद फर्स्ट मंथ से उसको ये आना ही पड़ेगा, और अगर चाहे तो पहले भी आ सकता है। सिंपल है। और जो facility for opting out of a scheme for a quarter will be available from, ये जो डेट है वो सेम डेट है जो ऊपर था, पिछले क्वार्टर का सेकेंड मंथ का फर्स्ट डे और ये क्वार्टर का लास्ट डे फर्स्ट मंथ का, वो सेम ड्यू डेट यहाँ पे भी है। तो अगर आप चाहो तो यहाँ तक पढ़ लो। फिर हम क्या करते हैं, GSTR वन का क्या इम्प्लीकेशन होने वाला है उसके ऊपर आ जाते हैं। अभी तक हम लोग ने सिर्फ इंट्रोडक्शन देखा है, अभी GSTR वन के ऊपर इसका क्या इम्प्लीकेशन आएगा उसके बारे में देखते हैं। उसके बाद GSTR टू पे क्या आएगा, ऐसे ऐसे करके आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट अभी देखते हैं कि जो आपका GSTR वन है।
उस पर क्या इफेक्ट आएगा, किस चीज़ का, आपका Q R M P scheme का। Is it okay? तो सबसे पहले मैंने क्या आपको बताया, सबसे पहले इंट्रोडक्शन और एलिजिबिलिटी एक पार्ट अपना खत्म हो गया। सेकेंड पार्ट है G S T R one, third part है G S T R two, fourth part है G S T R three B. ऐसे करके हर एक जगह पे क्या क्या चीज़ों पे चेंज होगा उसके बारे में हम समझ रहे हैं। उसके बाद मंथली पेमेंट कैसे होगा, उसके बाद इंटरेस्ट, लेट फीस और एक्सटेंशन, तो एक पेज में तीनों लिखा हुआ है, करेक्ट है। तो G S T R one क्या होता है, आपका आउटवर्ड सप्लाई का स्टेटमेंट होता है। सर पता है, कोई दिक्कत नहीं है। हर क्वार्टर रिटर्न फाइल होगा, क्वार्टरली रिटर्न है ना, अगर आप ये स्कीम लोगे तो क्या होगा, आपका रिटर्न जो है वो क्वार्टरली फाइल होगा, मतलब अप्रैल मई जून का एक साथ होगा, जुलाई अगस्त सितंबर का एक साथ होगा। ठीक है सर, क्या तकलीफ है इतना तो हमें पता है, पर आप अगर समझ रहे हो तो ये चीज़ समझो कि ये मैं हूँ महेंद्र, सामने कोई बहुत बड़ी कंपनी है जैसे कि टाटा है, ये रिलायंस है, कोई भी बहुत बड़ी कंपनी है। मेरे को इसके साथ क्या करना है, ट्रेड करना है। मैं छोटा आदमी हूँ, मैंने Q R M P scheme लेके बैठा हूँ, करेक्ट है। मैं ये टाटा के साथ क्या करता हूँ, ट्रेड करता हूँ, कुछ काम करता हूँ, मेरा सामान सप्लाई होता है टाटा के पास, तो मैं चीज़ें बेचता हूँ। अगर मैं बेचता हूँ तो मैं अपने G S T R one में डिटेल डालने वाला हूँ क्वार्टरली। पर टाटा क्या बोलता है, भाई तू छोटा आदमी है, मैं छोटा आदमी नहीं हूँ, मैं अपना मंथली क्रेडिट क्लेम करना चाहता हूँ, तो भाई तुझे हर महीने अपनी डिटेल्स डालनी पड़ेगी अपने G S T R one में। अब यहाँ पे प्रॉब्लम हो रही है कि नहीं हो रही कि मैंने क्या लिया है, मैंने G S T R one opt quarterly basis पे किया है, पर सामने वाला है वो Q R M P scheme में नहीं है, वो मंथली स्कीम में है, उसको मंथली रिटर्न अपना फाइल करना है। तो ये केस में क्या करे सर, प्रॉब्लम हो जाएगी ना। समझो मैंने अपना जुलाई अगस्त सितंबर मंथ का रिटर्न सितंबर के बाद अगले महीने में फाइल किया, पर टाटा क्या बोल रहा है, मैं जुलाई मंथ का जो है वो जो भी मेरा क्रेडिट बनता है वो मैं जुलाई में ही लेना चाहता हूँ, मतलब अगले महीने में लेना चाहता हूँ। भाई तू भरेगा तीन महीने के बाद, मुझे तेरे साथ बिजनेस ही नहीं करना। तो यहाँ पे आप खुद को ये सिनेरियो में डाल के देखो कि भाई यहाँ पे प्रॉब्लम हो रही है, करेक्ट है। तो गवर्नमेंट ने क्या बोला, टेंशन मत लो, हम एक आपको यहाँ पे यूटिलिटी देते हैं I F F, invoice furnishing facility. हम आपको क्या दे रहे हैं, हम आपको दे रहे हैं इनवॉइस फर्निशिंग फैसिलिटी। इसके थ्रू आप क्या कर सकते हो, आप ऑप्शनल बेसिस पे आपको जो जो इनवॉइस, जैसे मेरे केस में टाटा के हर मंथ के एक इनवॉइस है, तो ये इनवॉइस आप क्या करो I F F में फर्निश कर दो। Same to same G S T R one जैसा होगा, मिनी G S T R one बोल सकते हैं, ऑप्शनल G S T R one बोल सकते हैं। ये I F F में, I F F में क्या करो आप, इसमें क्या करो, वो इनवॉइस की डिटेल डाल दो और उसका क्रेडिट क्या मिल जाएगा सामने वाले को, अब जैसे G S T R one में मिलता था सेम टू सेम उसी तरीके से अगले महीने मिल जाएगा।
तो भाई टेंशन ही नहीं है। तो बस ये कंसेप्ट समझना है कि G S T R one quarterly किया है, पर क्वार्टरली करने से प्रॉब्लम अराइज हो रहा था। क्या प्रॉब्लम अराइज हो रहा था कि सामने वाले को अगर क्रेडिट चाहिए, वो Q R M P scheme से उसका कुछ लेना देना कुछ वास्ता नहीं है, तो भाई उसके केस में क्या होगा, तो उसके केस में गवर्नमेंट ने बोला हम एक आपको नया फैसिलिटी देते हैं जिसका नाम क्या होगा, I F F होगा, invoice furnishing facility. B to B invoice मतलब रजिस्टर्ड टू रजिस्टर्ड के केस में होगा, ऑब्वियस सी बात है, क्योंकि सामने वाला रजिस्टर्ड होगा तभी तो उसको क्रेडिट चाहिए, नहीं तो अनरजिस्टर्ड होगा तो क्या फ़र्क पड़ता है उसको। तो अगर वो सामने वाला रजिस्टर्ड है तो आप क्या करो, ये स्कीम के तहत I F F में क्या कर दो, इनवॉइस जो डालना है वो डाल दो। अभी ये I F F के रिलेटेड कुछ चीज़ें हैं जो हम समझ लेते हैं और बस इतना ही काम है, ये G S T R one वाला पार्ट ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। Part two, form and manner of furnishing details of outward supply, that is G S T R one. तो यहाँ पे लिखा है कि जो G S T R one है वो आपका क्वार्टरली जाएगा या मंथ, जो उसने ऑप्ट किया है उस हिसाब से जाएगा, या मंथली और क्वार्टरली जो भी उसने ऑप्ट किया है उस हिसाब से। फिर नीचे I F F के बारे में पूरा ज्ञान लिखा हुआ, जो मैंने बताया उसी के बारे में लिखा है। सबसे पहला पॉइंट क्या है, tax payer opting for Q R M P scheme. जो आदमी Q R M P scheme में आना चाहता है वो क्या करेगा, आउटवर्ड सप्लाई का डिटेल फर्निश करेगा as he may consider necessary, जैसे उसको सही लगता है। या तो क्या करेगा वो क्वार्टर के फर्स्ट एंड सेकेंड मंथ में I F F में डालेगा, या फिर थर्ड क्वार्टर में G S T R one में डालेगा। ये क्या है भाई, बहुत सिंपल है। ये देखो, जुलाई है, अगस्त है, सितंबर है। सितंबर मंथ का तो वैसे भी क्वार्टरली G S T R one जाएगा ही, करेक्ट है। ये तीनों मंथ का G S T R one कब जाएगा, सितंबर में जाएगा। तो I F F आप कब यूज़ कर सकते हो, या तो जुलाई में कर सकते हो या अगस्त में कर सकते हो। सितंबर में तो यूज़ करने की ज़रूरत ही नहीं है ना, सितंबर में क्यों यूज़ करोगे जब वहाँ पे G S T R one file करोगे। तो वही लिखा है, फर्स्ट या सेकंड मंथ में अगर आपको कुछ दिखाना है तो आप I F F use कर लो, और बाद में कुछ दिखाना है थर्ड मंथ में तो आप भाई सीधा सीधा G S T R one ही कर लो, भाई क्या दिक्कत है, सिंपल है। सेकेंड चीज़ पे आते हैं, Facility of I F F has been provided so as to allow details of such supply to dally in G S T R 2A and G S T R 2B of concerned recipient. क्यों I F F में डिटेल डालना है सर? डिटेल इसीलिए डालना है कि सामने वाला जो रिसिपिएंट है अगर उसको क्रेडिट चाहिए तो उसके टू ए और टू बी में रिफ्लेक्ट हो सके, इसी के लिए हमको क्या करना है, I F F में डिटेल डालना है। थर्ड पॉइंट, I F F जो है वो मैंडेटरी बिल्कुल नहीं है, not mandatory but optional facility है। आपकी इच्छा आपकी श्रद्धा के ऊपर है, आपको अगर डालना है तो डाल दीजिए, नहीं डालना है तो मत डालिए।
चौथा point, at his option registered person क्या कर सकता है, चूज कर सकता है कि डिटेल जो है वो आउटवर्ड सप्लाई का उसको आईएफएफ में डालना है या नहीं डालना है। विदाउट यूजिंग आईएफएफ वो जो क्वार्टर खत्म होगा तब डालना चाहे तो डाल सकता है, नहीं तो नहीं डाल सकता। ये सर रिपीटेड पॉइंट क्यों आ रहे हैं बार बार एक जैसे, समझ गए ना हम, क्योंकि मैंने पहले तो अच्छे से समझा दिया है। सेकेंडली मैंने आपका आईसीआई के स्टडी मटेरियल से as it is study material मतलब जो स्टैट्यूटरी अपडेट है उसको एज इट इज़ ले लिया है, तो उसकी वजह से। पांचवा point, tax payer using IFF can upload invoice details up to a cumulative value of 50 lakh। ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट बनता है। पांचवा पॉइंट क्या बोलता है, आप हर मंथ कितना क्यूमुलेटिव वैल्यू कितना होना चाहिए, आप जो इनवॉइस डाल रहे हो आईएफएफ में 50 लाख होना चाहिए। कितना maximum up to a cumulative value of 50 lakh आप क्या डाल सकते हो फर्स्ट टू मंथ में, ईच मंथ में आप क्या डाल सकते हो, इतने क्यूमुलेटिव वैल्यू के इनवॉइस अपलोड कर सकते हो आईएफएफ में। क्या वैल्यू है ये एक ध्यान रख लेना, एमसीक्यू वगैरह में पूछ ले कहीं, 50 लाख रुपए, 50 लाख रुपीज। सिक्स पॉइंट क्या बोलता है, invoice are to be furnished in IFF but between first of, मतलब कब तक आपको आईएफएफ फाइल करने का ड्यू डेट है। बेसिकली क्या है, अगर आप जुलाई मंथ का फाइल कर रहे हो तो उसका अगला मंथ क्या आएगा, अगस्त आएगा। तो अगस्त के आपका फर्स्ट से लेके थर्टींथ तक, मतलब फर्स्ट अगस्त से लेके थर्टींथ अगस्त के बीच में आप क्या कर सकते हो, आईएफएफ फाइल कर सकते हो। अगस्त का फाइल करना है तो फर्स्ट सितंबर से लेके थर्टीन सितंबर के तक कर सकते हो। उसके बाद वुड नॉट बी अवेलेबल, ये फैसिलिटी क्या होगा, अवेलेबल नहीं होगा। यहाँ पे नॉट लिख देना, अगर आपने प्रिंट लिया है यहाँ पे नॉट लिख देना, वो पता नहीं टेक्निकल एरर की वजह से पीछे नहीं आया है, ठीक है। वुड नॉट बी अवेलेबल होगा थर्टीन्थ के बाद ये फैसिलिटी आपको नहीं मिलेगा। फर्स्ट से थर्टीन तक आप क्या कर सकते हो, आईएफएफ को फर्निश कर सकते हो। फिर सेवन पॉइंट क्या है, details of invoices furnished using IFF in first two month of the quarter are not required to be furnished again in GSTR one for the said quarter. अगर आपने कोई दो इनवॉइस समझो तीन इनवॉइस टोटल दस में से अगर आईएफएफ में दिखा दिया है तो बाद में उसको जीएसटीआर वन में दिखाने की ज़रूरत नहीं है। फॉर एग्जाम्पल जुलाई में मैंने आईएफएफ फाइल किया था जिसमें तीन इनवॉइस थे और टेन इनवॉइस मैंने नहीं डाले, ठीक है। यहाँ पे अगस्त में मैंने टोटल पंद्रह इनवॉइस थे, कुछ भी आईएफएफ में नहीं डाला। और सितंबर मंथ में जब मैं G S T R one file करने जाऊँगा तो ये जो तीन इनवॉइस मैंने पहले दिखा दिए थे आईएफएफ में, ये मुझे वापस दिखाने की ज़रूरत नहीं है। या तो आईएफएफ में दिखाओ या G S T R one में दिखाओ, दोनों में दिखाने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। क्योंकि वो एक तरीके से बोला ना छोटा सा G S T R one ही है तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। फिर एग्जाम्पल वही दिया है कि अगर दो इनवॉइस आपने पहले दिखा दिए तो बाद में दिखाने की ज़रूरत नहीं है, एक बार रीड कर लो, यहाँ से लेके यहाँ तक पूरा ही रीड करो। तो फिर हम लोग क्या करते हैं, आगे पॉइंट के ऊपर बढ़ते हैं। भाई इजी है, आपको अभी तो कुछ हार्ड लगा क्या, एक ड्यू डेट है तेरह तारीख, एक से तेरह तक, वो याद रख लो, आ, बाकी तो आपको क्या याद रखना है।
पचास लाख का एक वैल्यू याद रख लो, बाकी बेसिक से पॉइंट्स है। क्यों आया बस समझना ज़रूरी है, वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट। ये एक बार रीड कर लो, दस सेकंड का टाइम देता हूँ, पॉज करके फटाफट एग्जाम्पल तक रीड करो। एग्जाम्पल वही है जो मैंने अभी आपको बताया। एट्थ पॉइंट क्या बोलता है, if IFF tax payer has to submit B to B invoice, सिर्फ बी टू बी रहेगा। बी टू बी का मतलब क्या है, आप भी रजिस्टर्ड पर्सन हो, सामने वाला भी GST में रजिस्टर्ड रजिस्टर्ड है। अगर दोनों रजिस्टर्ड होंगे तब भी तो मेरे भाई सामने वालों को क्रेडिट मिलेगा, अगर रजिस्टर्ड ही नहीं है तो क्रेडिट मिलने का सवाल ही नहीं है। बोथ इंटर स्टेट और इंट्रा स्टेट सप्लाई का डिटेल्स आप डाल सकते हो, अलॉन्ग विद उसके रिलेटेड कोई डेबिट नोट या क्रेडिट नोट है बी टू बी के इनवॉइस के रिलेटेड, तो वो भी यहाँ पे आप I F F में दिखा सकते हो। The detail of outward supplies furnish using IFF shall include, क्या इंक्लूड करेगा? सबसे पहले invoice wise detail of interstate and intrastate supplies, जो भी इनवॉइस वाइज डिटेल आपको डालना है जो आपने रजिस्टर्ड पर्सन को क्या किया है, सप्लाई किया है। Second B to B, B to B नहीं, डेबिट नोट और क्रेडिट नोट जो बी टू बी इनवॉइस थे उसके रिलेटेड कुछ है तो वो आप दिखा सकते हो। नाइन्थ पॉइंट, अगर रजिस्टर्ड पर्सन क्या करता है, I F F को ऑप्ट नहीं करता, तो उसको क्या करना पड़ेगा, उसको तीन महीने का जो G S T R one जाएगा उसमें क्या करना पड़ेगा, ये I F F के इनवॉइस जो यहाँ नहीं दिखा है वो वहाँ पे दिखाने पड़ेंगे। और लास्ट पॉइंट यहाँ पे क्या बोलता है, details of outward supply of goods and service furnish in G S T R one shall include. ये वही पॉइंट है जो पहले हम लोग ने देखा था नॉर्मल वाले स्कीम में कि आपको कहाँ पे इनवॉइस वाइज डिटेल डालनी है और कहाँ पे आपको कंसोलिडेटेड डिटेल डाल दोगे तो चलेगा। अगर सामने वाला रजिस्टर्ड पर्सन है, अगर सामने वाला रजिस्टर्ड पर्सन है तो आपको हमेशा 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 इनवॉइस वाइज डिटेल डालनी पड़ेगी, क्योंकि सामने वाले को क्या मिल रहा है, क्रेडिट मिलने वाला है, करेक्ट है। अगर सामने वाला रजिस्टर्ड पर्सन नहीं है तो आपको ये देखना है कि इंटर स्टेट सप्लाई है और उसका इनवॉइस का वैल्यू अगर ढाई लाख रुपए से ज़्यादा है, भले ही सामने वाला अनरजिस्टर्ड है, पर आपको ये देखना है इंटर स्टेट सप्लाई है और उसका वैल्यू कितना है, 2.5 लाख से ज़्यादा है, तो आपको इनवॉइस वाइज डिटेल देनी पड़ेगी। कंसोलिडेटेड डिटेल कब दे सकते हो, अगर सामने वाला जो है वो अनरजिस्टर्ड है और आपका सप्लाई इंट्रा स्टेट है, इंटर स्टेट नहीं इंट्रा स्टेट है, तो आप क्या करो, कंसोलिडेटेड डिटेल दे दो। अगर आपका सामने वाला सप्लायर अनरजिस्टर्ड है, रजिस्टर्ड है तो हमेशा देना ही है भाई इनवॉइस वाइज। अगर सामने वाला अनरजिस्टर्ड है और सप्लाई भी इंटर स्टेट है पर उसका वैल्यू 2.5 लाख से कम है तो आप क्या कर दो, इंटर स्टेट कंसोलिडेटेड डिटेल दे दो। एक क्लास में चार्ट बनाया था, याद रहेगा, अपने बुक में है तो वहाँ से देख लेना, हो जाएगा। सी पॉइंट क्या है, डेबिट नोट और क्रेडिट नोट जो है उसका डिटेल भी आपको क्या करना पड़ेगा, जो भी इनवॉइस के रिलेटेड है उसके बारे में आपको देना पड़ेगा। तो यहाँ तक आपका आईएफएफ का पूरा कंसेप्ट जो भी आपके मॉड्यूल में दिया हुआ है बेसिकली वो स्टैट्यूटरी अपडेट में पूरा कंप्लीट होता है। अभी कुछ ऐसे केसेस दिए हुए हैं जहाँ पे रजिस्टर्ड पर्सन जो है उसको अलाउड नहीं है I F F या G S T R one furnish करना। कब अलाउड नहीं है? सबसे पहले if he has not furnish the return in form G S T R three B for preceding two month. अगर उसने पिछले दो महीने के G S T R three B नहीं फाइल किया तो भाई तुम नहीं कर सकते। सेकंड, अगर उसने क्या नहीं किया है, G S T R three B file नहीं किया है, आ, कब का, प्रीसीडिंग टैक्स पीरियड का। फॉर एग्जांपल अगर वो Q R M P scheme ले लेता है तो उसको तो क्वार्टरली फाइल करना है ना थ्री बी, पहले मंथली होता था अभी क्वार्टरली होता है। तो अगर उसने पिछले क्वार्टर का थ्री बी नहीं फाइल किया तो अभी आप I F F या G S T R one file नहीं कर सकते। और थर्ड पर्सन अगर कोई रजिस्टर,
थर्ड पॉइंट जिसमें आप आईएफएफ या जीएसटीआर थ्री बी का यूज़ नहीं कर सकते, registered person who has who is restricted from using the amount available in electronic credit ledger to discharge his liability uh, excess of 99% of। ये क्या बोल रहा है कि एक ऐसा आदमी जिसके ऊपर रूल 86 बी अप्लाई है। 86 बी का मतलब क्या है, आपका 99% क्रेडिट लेजर यूज़ कर सकते हो, पर 1% तो आपको क्या करना पड़ेगा, कैश का यूज़ करना ही पड़ेगा, 1% का कैश पेमेंट करना पड़ेगा। तो ये क्या बोल रहा है, कोई ऐसा पर्सन है जिसके ऊपर रूल 86 बी एप्लीकेबल है, shall be allowed to furnish the detail of outward supply, shall not be, यहाँ पे नॉट आएगा, shall not be allowed to furnish the detail of outward supply in form GSTR 1 और यूजिंग IFF। उसको क्या यूज करने नहीं देंगे हम, GSTR 1 और IFF use करने नहीं देंगे। If he not furnish the return in form GSTR 3B for preceding tax period. तो देखो प्रीसीडिंग टैक्स पीरियड लिखा है, इसका मतलब ये कुछ फर्क नहीं पड़ता, पहले आपने क्वार्टरली रिटर्न फाइल किया था या मंथली रिटर्न फाइल किया था, इज it okay, कोई भी करोगे चलेगा। पर अगर पिछले टैक्स पीरियड का अगर आपने थ्री बी नहीं फाइल किया है तो ये टाइम का आपको जी एस टी आर वन हम लोग या I F F file करने नहीं देंगे अगर आपके ऊपर एटी सिक्स बी एप्लीकेबल है। ऐसा क्यों किया रहेगा, नहीं तो आप क्रेडिट बांटोगे ना बैठ के, आप अपने G S T R one में डालोगे तो क्या होगा, सामने वाले को क्रेडिट मिल जाएगा और आप खुद का थ्री बी फाइल नहीं कर रहे हो क्योंकि आपके सेल्स के ऊपर आपको टैक्स जमा कराना पड़ेगा, आपको अभी कैश में टैक्स पे करना है वन परसेंट। तो आप क्या कर रहे हो, खुद का थ्री बी नहीं फाइल कर रहे हो पर वन फाइल कर रहे हो क्योंकि सामने वाले को क्रेडिट मिल जाए, सामने वाला हो सकता है आपका रिलेटेड पार्टी हो, पॉसिबल है ना। तो वो केस में गवर्नमेंट ने क्या बोला, अगर आपके ऊपर एटी सिक्स बी एप्लीकेबल है और पिछले टैक्स पीरियड का आपने G S T R three B नहीं फाइल किया तो ये टाइम पे हम आपको G S T R one नहीं फाइल करने देंगे। तो तीन केस पड़े। सबसे पहले क्या है कि अगर आप G S T R three B पिछले दो महीने का नहीं फाइल करते, अगर आप G S T R three B पिछले टैक्स पीरियड मतलब अगर आपने क्वार्टरली रिटर्न का ऑप्शन लिया तो पिछले क्वार्टर का नहीं करते, या फिर आपके ऊपर एटी सिक्स बी एप्लीकेबल है और आप अपना G S T R three B क्या नहीं करते, पिछले टर्म का फाइल नहीं करते, पिछले पीरियड का फाइल नहीं करते, तो हम आपको वन भी नहीं फाइल करते।
Part 2 क्लियर है। अभी सबसे थोड़ा सा जो इम्पोर्टेंट चीज़ है इसका टू ए और टू बी पहले पढ़ने की ज़रूरत ही नहीं होती थी इससे पहले, अभी पढ़ना पड़ेगा। कुछ अच्छी अच्छी चीज़ें लेके आए हैं जो कि समझने में आपको काफ़ी मज़ा आएगा। तो ये मैं यहाँ पे आपको एक डॉक्यूमेंट के ऊपर लेके आता हूँ समझाने के लिए कि भाई G S T R two A तो पहले भी होता था, करेक्ट है, G S T R two A पहले भी होता था, टू बी लाने की ज़रूरत क्या पड़ी, G S T R two B लाने की ज़रूरत क्या पड़ी। कोई भी चीज़ नई आती है तो ये समझना ज़रूरी है कि उसको लाया क्यों गया। जब तक ये नहीं समझेगा कि उसको हम लोग अप्रिशिएट कैसे करेंगे ना, भाई क्यों आया, ऐसे ही डाल दिया बुक में भाई पढ़ना है पढ़ना है करके, ठीक है, बट उसके लॉजिक्स अपने को नहीं पता है कि पहले क्या लूप होल्स थे जिसकी वजह से नई चीज़ लेके आए हैं, तब तक अपने को वो चीज़ पढ़ने में मज़ा नहीं आएगा और वो बर्डन लगेगा कि ये क्या गवर्नमेंट कुछ भी ऐड करती रहती है। बहुत लोग बोलते हैं ना जीएसटी लॉ में कुछ भी दिन रात चलता रहता है, कभी ये डालते हैं कभी वो डालते हैं, भाई कुछ तो लॉजिक होगा तभी डाला, गवर्नमेंट फ्री तो है नहीं कि बैठे बैठे कुछ भी नए नए फॉर्म डालती रहेगी। समझो, बहुत अप्रिशिएट करोगे आप कि भाई क्यों लेके आए, पहले कैसे चोरी कर सकते थे लोग जिसकी वजह से G S T R two B लाया जा सकता होगा, लाया गया है। एक बार समझो, ठीक है। ये जेठालाल है फॉर एग्जांपल, जेठालाल का क्या काम है, वो टोनी टीवी बेचता है, ठीक है, तो टीवी का बिजनेस है फॉर एग्जांपल। एक सेकेंड, पेन का कलर चेंज कर देता हूँ ताकि आपको अच्छे से समझे। ये जेठालाल है और ये पोपटलाल है, ठीक है। जेठालाल क्या करता है, दस टीवी बेचता है, हर एक टीवी का वैल्यू कितना है, एक लाख रुपए है। दस लाख रुपए का इनवॉइस देता है ऑन फर्स्ट ऑफ जुलाई। अपना क्वार्टर क्या चल रहा है, जुलाई अगस्त सितंबर, उसी बेसिस पे हम आगे बढ़ रहे हैं, ठीक है। फर्स्ट जुलाई को हम क्या करते हैं, जेठालाल एक टीवी का ऑर्डर आता है पोपटलाल को और वो टीवी बेच देता है, दस टीवी, हर टीवी का वैल्यू है एक लाख रुपया, टोटल बिल होता है दस लाख रुपया। फॉर एग्जांपल अठारह परसेंट जीएसटी है फॉर एग्जांपल, तो one point eight zero lakh का जीएसटी हो जाएगा जो पोपटलाल जेठालाल को देगा, जिसका उसको क्या मिलेगा, क्रेडिट मिलेगा जीएसटीआर टू ए में। जीएसटीआर टू ए में जितना रिफ्लेक्ट होता था पहले, सिंपल सी चीज़ है, ये बोला जाता था, उतना क्रेडिट आपको मिल जाएगा, आपको ये दुनिया में मिल जाएगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है। पर अभी कुछ चेंजेस लेके आए हैं सर, क्या चेंजेस लेके आए हैं जरा बताओगे? बताऊंगा आराम से, शांति से समझो। ये G S T R two A और G S T R two B का पहले आप नेचर समझो कि एक कैसे नेचर के स्टेटमेंट है। जो G S T R two A है ना, वो डायनामिक नेचर का स्टेटमेंट है, और G S T R two B जो है ना, वो स्टैटिक नेचर का स्टेटमेंट है। इसका मतलब क्या होता है सर, ये टर्म्स में मत घुमाओ, हमें तो मतलब बताओ। G S T R two A जो है ना, वो डेली बेसिस पे अपडेट होता रहेगा। समझो जी एस टी आर वन में जेठालाल ने दस इनवॉइस में से पहले इनवॉइस का डिटेल डाला, दूसरे इनवॉइस का डिटेल डाला, आठ का नहीं डाला, तो ये जो दो इनवॉइस का डिटेल है ये G S T R two A में अभी आ जाएगा, जैसे ही वो डालेगा यहाँ पे आ जाएगा। मतलब ये रियल टाइम बेसिस पे अपडेट होता रहता है, जैसे ही जेठालाल डालेगा वैसे ही यहाँ पे आ जाएगा। और कौन से मंथ में आएगा, ऑब्वियस सी बात है जुलाई मंथ का इनवॉइस है तो जुलाई मंथ में दिखेगा।
रिटर्न कब तक फाइल करेगा बताता हूँ, ठीक है। बट GSTR 2B का नेचर क्या है, डायनामिक नहीं है। वो एक मंथ के लिए आपको एक साथ एक स्टेटमेंट मिल जाएगा, जैसे 26 AS मिलता है ना इनकम टैक्स में, कुछ इस प्रकार से कि एक आपको स्टेटमेंट मिल जाएगा जिसमें पूरे मंथ के आपके आईटीसी रहेंगे कि इतना आपको आईटीसी मिल रहा है, उसमें पता भी लग जाता है कि कौन सा इनएलिजिबल है कौन सा एलिजिबल है, सब कुछ डिटेल आ जाएगी। बट वो स्टैटिक रहेगा, मतलब उसको चेंज नहीं कर सकते, वो एक मंथ में वो बार बार अपडेट वगैरह नहीं होगा। GSTR 2A बार बार अपडेट होता रहेगा, GSTR 2B update नहीं होगा, वो एक स्टेटमेंट रहेगा, एक फॉर्म रहेगा, उसमें पूरा आपका क्रेडिट का डिटेल्स रहेगा। तो सर अपडेटेड वाला बेटर है ना कि जो बार बार अपडेट होता रहेगा, उससे तो हमें कितना मजा आएगा ना कि मतलब एक्चुअल तो वही है कि भाई जैसे ही सप्लायर डाल रहा है हमें रियल टाइम में पता चल जाता है। तो ये सही है भाई, स्टैटिक करके पुराने ज़माने में जाने की क्या ज़रूरत है। तो उसका रीज़न है, समझो। फॉर एग्जाम्पल फॉर एग्जाम्पल पोपटलाल थोड़ा सा बदमाश आदमी है, चोर नेचर का आदमी है, फॉर एग्जाम्पल कि इसका चोरी करना शौक है, तो वो क्रेडिट भी चोरी करने का प्लान कर रहा है। तो क्या होता है जी, जेठालाल जो है इसका बागा अकाउंटेंट है, उसका भाई कुछ है नहीं ठिकाना, वो, वो अपनी गर्लफ्रेंड के साथ इधर उधर घूमता रहता है। तो उसने क्या किया, आपका जैन मंथ का, जुलाई मंथ का, अपन जुलाई मंथ कर रहे हैं करेक्ट है, तो जुलाई मंथ का रिटर्न फाइलिंग का GSTR का डेट क्या है, अगर आपने IFF लिया है या फिर आपने नॉर्मल लिया है, मतलब या तो आप क्वार्टरली स्कीम में हो या नॉर्मल स्कीम में हो। क्वार्टरली स्कीम में हो तो अगले महीने का थर्टीन मतलब तेरह अगस्त तक आपको GSTR 1 फाइल कर देना था। अगर नॉर्मल हो तो अगले महीने के ग्यारह तारीख तक आपको क्या कर देना था, GSTR 1 फाइल कर देना था, करेक्ट है। ये कहाँ लिखा है मैं बता देता हूँ, आगे फिर आएगा, पर पहले से बता देता हूँ कि आप सर मन से तो नहीं बता रहे। IFF का तो हम लोग ने देखा, पर शायद पुराना वाला आप भूल गए रहोगे। एक सेकेंड एक सेकेंड एक सेकेंड, ये देखिए, अगर किसी ने QRMP scheme लिया है तो वो क्या करेगा, अगले महीने की थर्टीन तारीख तक क्या करेगा, IFF फर्निश करेगा। और कोई नॉर्मल पर्सन है तो अगले महीने के इलेवन तक क्या करेगा, नॉर्मल GSTR 1 फाइल करेगा, करेक्ट है। तो ये डेट है आपके रिटर्न फाइलिंग करने की GSTR 1 की। समझो अभी वो बागा को करना था थर्टीन अगस्त तक रिटर्न फाइल, पर वो भाई साहब कब रिटर्न फाइल करते हैं, वो रिटर्न फाइल करते हैं आराम से दिसंबर मंथ में करते हैं, अभी नहीं करते, दिसंबर मंथ में। तो पहले GSTR 2B तो था नहीं, GSTR 2B था नहीं, सिर्फ क्या था, GSTR 2A था। तो यहाँ पे प्रॉब्लम क्या हो रहा था, दिसंबर मंथ का क्रेडिट आप, आप क्या करोगे, आप अपना ITC कौन से कैसे क्लेम करोगे? जब आप अपना GSTR 3B file करोगे तब आप अपना क्या करोगे, आईटीसी क्लेम करोगे, करेक्ट है। एक रूल 36(4 होता है, उसमें क्या बोला है कि आप कौन से पीरियड तक का क्रेडिट क्लेम कर सकते हो, कौन से पीरियड तक का क्रेडिट क्लेम कर सकते हो। तो उसमें साफ-साफ लिखा है कि आप कौन से पीरियड तक का क्रेडिट क्लेम कर सकते हो, पता है वो आप क्रेडिट क्लेम कर सकते हो या तो आपका जो आईएफएफ फर्निश होता है सामने वाले का वो, या आपके सामने वाले का GSTR 1 फर्निश होता है वो, विच एवर इज लेटर जो डेट आएगा तब तक आप क्या कर सकते हो, आप अपना क्रेडिट क्लेम कर सकते हो। मतलब या तो 13 तारीख या 11 अगले महीने का, यहाँ तक आप क्रेडिट क्लेम कर सकते हो, इसके आगे का क्रेडिट क्लेम नहीं कर सकते। पर जैसे मैंने बताया पोपटलाल थोड़ा सा चोर नेचर का आदमी था, उसने अपने GSTR 3B में क्या किया, मैन्युअली, उसको पता है कि मेरे पास तो इनवॉइस आ गया है ना, भले ही सामने वाले ने GSTR 1 नहीं फाइल किया, छोड़ो, मेरे पास इनवॉइस आया, उसने क्या किया GSTR 3B में एंट्री मार दी और ये अमाउंट का क्रेडिट 1.80 लाख का क्रेडिट क्या किया उसने क्लेम कर दिया। तो सर गवर्नमेंट को नहीं पता चलेगा, गवर्नमेंट वाले वेरिफिकेशन को कब कब आएंगे भाई, कभी कभार आएंगे, जिंदगी में आएंगे तब आएंगे, तब वो देखते हैं कि भाई क्रेडिट है कि नहीं है, है तो पता चला GSTR 2A तो डायनामिक नेचर का है, GSTR 2A में कब आएगा, सेम मंथ में आएगा, जुलाई मंथ में आएगा, भले ही दिसंबर में अपडेट हुआ क्या फर्क पड़ता है, जुलाई मंथ का वो इनवॉइस है तो जुलाई मंथ में आ जाएगा कि भाई हाँ यहाँ पे क्रेडिट था इतना, इसने इतना लिया है। तो प्रॉब्लम क्या हो रही है पता है कि गवर्नमेंट को पता कैसे चलेगा कि किसने कौन से टाइम तक, किसने कौन से टाइम तक वो क्रेडिट अवेल किया है और वो क्या टाइम सही अवेल किया है। तो उसके लिए गवर्नमेंट लेके आई GSTR 2B। इसमें क्या होगा, अभी जो वो नेक्स्ट थर्टीन्थ है, 13 तारीख या 11 तारीख, वो कोई भी डेट हो जिसके लिए जो एप्लीकेबल है, वहां तक क्या होगा, क्रेडिट फ्रीज हो जाएगा। फ्रीज हो जाएगा in the sense credit freeze नहीं होगा, वो जस्ट एक स्टेटमेंट निकाल देगा कि आपके ये मंथ में आपके सप्लायर ने इतने क्या किए हैं, इतने इनवॉइस अपलोड किए हैं, वो 105% 5% एक्स्ट्रा क्रेडिट मिलता है, उसको साइड में रखो। नॉर्मल की बात करो, मैं प्रोविजन समझा रहा हूँ, तो ये समझो कि भाई आपके सप्लायर ने इतने स्टेटमेंट ये टाइम पे इशू किया है, इतने इनवॉइस क्या कर दिया, अपडेट कर दिया है GSTR 1 में, तो उतना क्रेडिट लेने के लिए आप एलिजिबल हो। अभी अगर बाद में गवर्नमेंट का कोई ऑफिसर आके वो देखता है, चेकिंग वगैरह करता है, तो उसको क्या पता चल जाएगा, उसको पता चल जाएगा कि हाँ भाई सही बात है कि यहाँ तक इतना क्रेडिट लिया था। GSTR 1 वो बताएगा तो बोलेगा हाँ सही है भाई ये क्रेडिट एलिजिबल है, पर बाद में वो बोलेगा GSTR 2B भी तो दिखा, तो 2B में आप कुछ चेंज नहीं कर सकते ना, वो डायनामिक है, वो एक स्टैटिक, स्टैटिक है कि भाई जो आपका फ्रीज हो गया तो यहाँ से लेके यहाँ तक का जो भी आपका, मतलब जो नेक्स्ट 13 से ये 13 तक जो भी आपका क्रेडिट था वो आपको एक स्टेटमेंट में दिख जाएगा, आप इससे ज़्यादा नहीं ले सकते। Is it clear? तो ये जस्ट मैंने कुछ बेस बता दिया है कि अभी हम लोग इन डिटेल पढ़ते हैं। अभी तो मैंने क्या किया है, सिर्फ ऊपर ऊपर से आपको क्यों आया उसको थोड़ा सा अप्रिशिएट करवाने के लिए मैंने बत-, बता दिया है, रीड करवा लिया है। अभी हम लोग थोड़ा सा मॉड्यूल में आते हैं और GSTR 2A और GSTR 2B के बारे में कुछ पढ़ने की कोशिश करते हैं, ठीक है।
सबसे पहले आते हैं G S T R two A में। ये पूरा रूल ही जो है रूल 60 सब्सटीट्यूट हो चुका है विथ न्यू रूल, तो पुराना रूल को ही सब्सटीट्यूट कर दिया है, पूरा चेंज कर दिया। क्यों? क्योंकि भाई पहले तो हम पढ़ते ही नहीं थे ना, वो G S T R two two A कहाँ सिलेबस में इतना कुछ इंपॉर्टेंस रखता था, बट अभी ये रखेगा। इजी सी चीज़ है, आराम से समझेंगे, लॉजिक के साथ समझाना कि भाई क्यों आया। अगर थोड़ा सा भी डाउट है तो पीछे जाके वापस देखो एक बार, कोई दिक्कत नहीं। 1.5 के स्पीड में देख लो, अभी नॉर्मल देखा है तो। तो क्या होगा, पूरा आपको एकदम अच्छे से बैठ जाएगा दिमाग में कि भाई आया क्यों। अगर आया क्यों ये पता चलेगा ना तो आगे के प्रोविजन में कुछ नहीं भाई, वो कंप्लायंस वाले प्रोविजन है, हम फटाफट देख लेंगे, ठीक है। सबसे पहले आते हैं फॉर्म G S T R two A पे। टू ए क्या बोलता है, ये एक system generated read only statement है, मतलब इसमें आप कुछ भी एडिट नहीं कर सकते, सिर्फ रीड कर सकते हो। किसके रिलेटेड है, इनवर्ड सप्लाई के रिलेटेड है, जो कि रिसिपिएंट को मिलता है, करेक्ट है। ये स्टेटमेंट जो है वो डायनामिक नेचर का है, मतलब ये रियल टाइम बेसिस पे क्या होता रहेगा, अपडेट होता रहेगा, मतलब क्या है, डायनामिक है। हर टाइम जैसे ही सामने वाले ने अपलोड किया इनवॉइस, यहाँ पे चेंज हो जाएगा। The details became available to recipient and are updated incrementally as and when supplier upload or change details in their return summary. जब जब सप्लायर अपनी रिटर्न या समरी में जो जो चेंज करेगा वो डायनामिक बेसिस पे, रियल टाइम बेसिस पे आपके आ, ये G S T R two A में क्या होता रहेगा, इंक्रीमेंटली अपडेट होता रहेगा। चौथा point, details of I G S T paid on import of goods. अगर कुछ आप इंपोर्ट कराते हो गुड्स का और उसके सामने आई जी एस टी पे करते हो, या फिर आप एस ई जेड से या एस ई जेड यूनिट या एस ई जेड डेवलपर से, डी टी ए यानी क्या होता है डोमेस्टिक टैरिफ एरिया, मतलब नॉर्मल एरिया में क्या करते हो, एस ई जेड से स्पेशल इकोनॉमिक जोन से नॉर्मल एरिया में कोई गुड्स को ब्रॉट करते हो तो उसके ऊपर जो आई जी एस टी पे करते हो या फिर इंपोर्ट के टाइम आई जी एस टी पे करते हो, उसका क्रेडिट आपको कैसे बिल ऑफ एंट्री बेसिस पे मिलेगा, बिल ऑफ एंट्री बेसिस पे मिलेगा, are also made available in G S T R two A. तो ये भी आपके G S T R two A में दिखेगा। जो आपने इंपोर्ट कराते टाइम आई जी एस टी पे किया था या फिर आप एस ई जेड यूनिट या एस ई जेड डेवलपर से जो सामान डी टी ए में डोमेस्टिक टैरिफ एरिया में लेके आए हो उसके ऊपर जो भी आप क्या करते हो पेमेंट, आई जी एस टी पेमेंट करते हो, उसका बिल ऑफ एंट्री बेसिस पे जो आपको क्रेडिट मिलता है वो भी आपका G S T R two A में क्या होगा, रिफ्लेक्ट होगा। पांचवा point, details of invoice furnished by N R non resident taxable person मतलब N R T P in G S T R five and I S D in G S T R six, T D S in G S T R seven, T C S in G S T R eight are made available in G S T R two A. तो वो भी आपका क्या हो जाएगा, G S T R two A में दिखेगा। अपने सिलेबस में सिर्फ एन आर टी पी वाला पार्ट है, ये T D S, T C S, E C O वाला ca inter में वैसे भी नहीं है। जैसे नॉर्मल लोगों के लिए G S T R two two A होगा, वैसे ही कंपोजिशन डीलर के लिए G S T R four A होगा। टू ए नॉर्मल के लिए, कंपोजिशन के लिए क्या रहेगा, फोर ए रहेगा। ऑब्वियस सी बात है, उनका रिटर्न फोर होता है तो सामने फोर ए हो जाएगा।
फिर नेक्स्ट आते हैं G S T R two B पे। क्लियर है, ये इतना रीड कर लो, कुछ नहीं था इसमें भाई, ये घुमा फिरा के यही लिखा था कि ये रियल टाइम बेसिस पे अपडेट होता रहेगा और इसमें इंक्रीमेंटली डेटा चेंज होगा इंपोर्ट वाले केस में भी, और बस वही चीज़ें लिखी है जो आई जी एस टी पे करो। G S T R two B जो है, एक सेकेंड, वो क्या है, वो आपका auto drafted read only statement है। ये भी रीड ओनली है और G S T R one भी आपका रीड ओनली था, पर आपको डिफरेंस पता है क्या है, मैंने स्टार्टिंग में बताया था, अभी और बताऊंगा। वो डायनामिक बेसिस पे चेंज होता रहता है, अपडेट होता रहता है, ये कुछ नहीं होगा, ये स्टैटिक है। Containing detail of ITC is made available to registered person for every month. Her month का आपको कितना आईटीसी मिलेगा ये एक लिस्ट आपको दे दी जाएगी, किस में, G S T R two B में, पर उसमें कोई लिस्ट नहीं दी जाएगी, उसमें वो आप देख सकते हो, कभी भी अपडेट होता रहेगा। It is a static statement. Static का मतलब क्या है, चेंज नहीं होगा, एक ही तरीके का स्टेटमेंट है, आपको मिल जाएगा। And is available only once in a month, आपको महीने में एक बार ही मिलेगा। नीचे देखेंगे महीने में कब मिलेगा, आपको पता है भाई, जब आपका आईएफएफ का या फिर G S T R one का जो लास्ट डेट रहता है, विच एवर इज लेटर, आपको वहाँ तक मिल जाएगा, आपका जो भी सिचुएशन है। इट कंसिस्ट ऑफ, क्या कंसिस्ट करेगा ये समझने की ज़रूरत है, तो यहाँ पे मैं समझाना चाहूँगा। यहाँ पे ये बहुत बड़े बड़े पॉइंट लिखे हैं, अगर आप नोट्स देखोगे, मतलब ये मॉड्यूल के नोट्स है तो आपको शायद समझने में तकलीफ हो। वहाँ पे बेसिकली क्या लिखा है कि G S T R two B जो है उसमें क्या डिटेल आएगी, कहाँ से कहाँ तक आएगी, तो आपको देखना पड़ेगा। ये महीने का समझो मैं G S T R one file कर रहा हूँ, मतलब मेरे को G S T R two B चाहिए फॉर एग्जाम्पल, ठीक है, ये महीने का मेरे को G S T R two B चाहिए, तो मुझे देखना पड़ेगा पिछले महीने में मैंने मंथली रिटर्न भरा था या क्वार्टरली रिटर्न भरा था। समझो मैंने मंथली रिटर्न भरा था, तो वो पॉइंट्स है उसमें क्या लिखा हुआ है कि कहाँ से लेके कहाँ तक का डिटेल, कहाँ से लेके कहाँ तक का डिटेल आपके G S T R two B में आएगा। तो वहाँ पे लिखा है कि जो आपके पिछले महीने का G S T R one का लास्ट डेट था क्या रहेगा, इलेवन रहेगा। उसका अगला दिन बारह तारीख से लेके, ये महीने का लास्ट डेट क्या है, इलेवन तारीख है, तो बारह से लेके इलेवन तक का जो पीरियड है उसका पूरा डिटेल आपका G S T R two B में आएगा, और ये जो डिटेल आएगा ये आप I T से ले सकते हो। समझो पिछले महीने भी मेरा पिछले क्वार्टर में भी Q R M P scheme लिया हुआ था, तो वो केस में क्या करना है, तो क्वार्टर है तो क्वार्टर का फर्स्ट मंथ में क्या करना है, सेकंड मंथ में क्या करना है, थर्ड मंथ में क्या करना है। करना कुछ नहीं है, मतलब कौन सा डिटेल आएगा, फर्स्ट मंथ में कहाँ से लेके कहाँ तक का डिटेल आएगा, सेकंड मंथ में कहाँ से लेके कहाँ तक का डिटेल आएगा, थर्ड मंथ में कहाँ से लेके कहाँ तक का डिटेल आएगा। तो फर्स्ट मंथ में कहाँ से लेके कहाँ तक का डिटेल आएगा पता है, ये फर्स्ट मंथ जुलाई है, तो पिछला क्वार्टर कहाँ खत्म हुआ सर, जून में खत्म हुआ। तो जून का return file G S T R one file कब तक कर सकते थे, तेरह तक कर सकते थे, तो तेरह का अगला दिन क्या है, फोर्टीन है, फोर्टीन से लेके नेक्स्ट I F F का फाइल कर सकते हैं थर्टीन तक। ये डिटेल आपके पास आएगा in G S T R two B for July.
अगस्त में क्या आएगा, पिछला आईएफएफ कब फाइल किया, तेरह को किया, तेरह का अगला डेट क्या है, चौदह है, फोर्टीन से लेके थर्टीन के बीच का डिटेल आएगा। यहाँ पे भी सेम फोर्टीन से लेके थर्टीन तक का एक एक महीने का आएगा, पर मंथ आपको मिलता रहेगा, या तो बारह से लेके ग्यारह मिलेगा या फिर फोर्टीन से लेके थर्टीन मिलेगा, डिपेंड अपॉन आपने क्वार्टरली लिया है या डिपेंड अपॉन आपने मंथली लिया है, ऑप्शन। ठीक है, तो यहाँ पे मैंने जस्ट ओवरव्यू बता दिया, अभी आपको समझने में बड़ी आसानी हो जाएगी, नहीं तो सिर्फ ये पढ़ोगे तो आपको बोलोगे कि क्या लिखा है। तो सबसे पहले details of outward supplier furnished by supplier in GSTR one other than supplier who opted QRMP scheme, मतलब जो मंथली सप्लायर है, क्वार्टरली नहीं है, तो उनका कहाँ से लेके कहाँ तक का डिटेल GSTR 2B में आएगा। तो between day immediately after due date of furnishing of GSTR one, GSTR one furnishing का ड्यू डेट क्या है आपका, अगले महीने का ग्यारह तारीख है, तो उसका एग्जैक्टली अगला दिन, तो कौन सा डेट हो जाएगा, बारह तारीख हो जाएगा। वहां से लेके ये मंथ का GSTR one का फाइलिंग का ड्यू डेट क्या है, इलेवन है, तो बारह से लेके इलेवन तक का डिटेल आपको मिल जाएगा। सेम टू सेम यहाँ पे लिखा है कि अगर आप QRMP scheme लेते हो तो पहले मंथ में क्या करना है, पहले मंथ में जो पिछला क्वार्टर था, प्रीसीडिंग क्वार्टर जो था, प्रीसीडिंग क्वार्टर ले लिया, उसका GSTR one filing का ड्यू डेट जो था ना, उसका इमीडिएटली अगला दिन ले लो, immediately after due date of furnishing GSTR one for the preceding quarter. तो पिछला क्वार्टर जून वाला था, तो जून का GSTR one क्या जाएगा, अगले महीने की तेरह तारीख जाएगा, तो उसका अगला दिन क्या है, चौदह तारीख है। वहां से लेके ये मंथ का फर्स्ट मंथ का IFF कब तक जाएगा, थर्टीन, तो ये वाला आपका फोर्टीन से लेके थर्टीन तक क्या आ जाएगा, डेट आ जाएगा, जहां तक आपको क्या करना है, जहां तक का डिटेल आएगा आपके पास। सेकेंड मंथ के लिए भी सेम है, वो फोर्टीन से थर्टीन, थर्ड मंथ के लिए भी सेम है। ठीक है, यहाँ पे भी वही लिखा है, पिछले महीने का जो IFF furnish हुआ उसका एग्जैक्ट अगला दिन, जो रिटर्न का डेट था उसका एग्जैक्ट अगला दिन, वहां से लेके ये साल का जो ये महीने का IFF का आपको डिटेल देना है उसका ड्यू डेट। ठीक है सर, ये वो सेम चीज़ लिखी है। सी पॉइंट में अगर आते हैं तो details of IGST paid on import of goods और goods brought to DTA from, वो सेम GSTR 2A में था ना, तो वहां पे भी बिल ऑफ एंट्री के बेसिस पे आता था, GSTR 2A में डिटेल 2B में भी आएगा। थर्ड पॉइंट, अगर आप मंथली GSTR one file कर रहे हो तो भाई कट ऑफ डेट क्या रहेगा, जो मैंने ऊपर बताया वही रहेगा, या तो आपका रहेगा बारह तारीख से लेके इलेवन तक, या फिर आपका रहेगा फोर्टीन से थर्टीन तक। अगर आपने QRMP लिया है तो फोर्टीन से थर्टीन रहेगा, अगर आपने नॉर्मल लिया है तो बारह से ग्यारह रहेगा। वही लिखा है ट्वेल्थ से लेके इलेवेंथ तक। टाइमिंग क्या है यहाँ पे, ट्वेल्थ से जीरो जीरो से, मतलब बारह बजे, वो सुबह के बारह या रात के बारह जो होते हैं ना, मतलब एग्जैक्ट दो ग्यारह बजे, उसके बाद जो बारह बजता है <laughs> करेक्ट है रात का, वो वाला टाइम से लेके इलेवन का twenty three point fifty nine, मतलब इलेवन फिफ्टी नाइन तक, यहाँ तक का टाइम क्या रहेगा, ये लॉक हो जाएगा, ये फ्रीज हो जाएगा और इसका आपको एक स्टेटमेंट दे दिया जाएगा। और इसके केस में भी फोर्टीन का जीरो जीरो से लेके थर्टीन का twenty three point five nine.
चौथा पॉइंट क्या लिखा है कि details of GSTR one, GSTR five, GSTR six, ISD वाला, टीडीएस वाला would reflect in next GSTR two B of recipient irrespective of suppliers और आईएसडीज फाइलिंग। मतलब वो पुराना कोई भी मंथ का ये पीरियड के बीच में अगर रिटर्न फाइल कर इनवॉइस डालेंगे ना, मतलब ये 12 से 11 के बीच में, भले ही हम जून जुलाई में खेल रहे हैं, पर पुराना कोई जैन फेब का भी इनवॉइस यहाँ पे डालेंगे ना तो अपने को वो यहीं पे रिफ्लेक्ट होगा। तो पर्पस तो वही था ना, स्टार्टिंग में हम लोग ने देखा था ना कि कोई आगे इनवॉइस आने वाला है या पीछे का क्रेडिट अभी लेके ना बैठ जाए, करेक्ट है। तो भले ही पीछे का इनवॉइस अगर आप यहाँ पे फिल कर रहे हो, यहाँ पे अपलोड कर रहे हो, तो अभी आपके ये GSTR 2B में वो दिखेगा। Statement in GSTR 2B for every month shall be made available to registered person. आपको GSTR 2B कब तक मिलेगा, रजिस्टर्ड पर्सन को वो GSTR 2B कब देखने का सौभाग्य मिलेगा, कब वो GSTR 2B को देख सकता है, तो for the first and second month of a quarter, मतलब जुलाई और अगस्त के टाइम पे, day after due date of furnishing of detail of outward supply for a said month, या तो आईएफएफ में डिटेल करोगे या फिर GSTR 1 में करोगे, QRMP नहीं लोगे, which ever is later रहेगा वहां तक आपको क्या मिल जाएगा, आपका GSTR 2B देखने का सौभाग्य मिल जाएगा। मतलब या तो, या तो, या तो आपका इलेवेंथ या फिर आपका थर्टींथ, ठीक है, दोनों में से लेटर जो भी आपका प्रोविजन हो उस हिसाब से आपको GSTR 2B देखने को मिल जाएगा। In case of third month, third month मतलब आपका सितंबर क्वार्टर का जो एंड होता है, after the due date of furnishing details of outward supply for the said month in GSTR 1, जो आप GSTR 1 में फाइल करोगे उसके बाद आपको क्या मिल जाएगा, वहां तक आपको क्या देखने मिल जाएगा, आपका GSTR 2 भी देखने मिल जाएगा। तो मंथ लिखा है जुलाई का फोर्टीन अगस्त तक मिल जाएगा, अगस्त का फोर्टीन सितंबर, सितंबर का फोर्टीन ऑफ अक्टूबर। अगर आप QRMP लेते हो ये लास्ट डेट यहाँ तक जनरेट हो जाएगा, ठीक है, विच एवर इज लेटर लिखा है ना, या तो QRMP वाला या नॉर्मल वाला, whichever is later. Is it clear? हो गया GSTR 2B। बस यहाँ पे अगर आपको अननेसेसरी कॉम्प्लिकेट मत करना, कुछ चीज़ें ऐसी होती है ना कि जिसको हमको अपने आप से वो नहीं करना रहता है कि हम लोग बहुत इन डिटेल पढ़ेंगे, हमको पूरा ज्ञान चाहिए। भाई आपके सिलेबस में जितना नॉलेज है पूरा मैंने आपको बता दिया है। प्रैक्टिकल लाइफ को अभी यहाँ पे ये एग्जाम से लिंक मत करना। क्या होता है कॉम्प्लिकेट करने के लिए बहुत कुछ, मैं एक वीडियो प्लान कर रहा था इसके ऊपर कैसे रियल लाइफ में क्या करते हैं लोग उसके बारे में बनाने के लिए, बट एग्जाम तक नहीं बनाऊंगा। क्या होता है कि अपन ज़्यादा डीप चले जाएंगे ना तो वो भी अननेसेसरी का ट्रबल होगा, because अमेंडमेंट है, लिमिटेड पूछा जाएगा एग्जाम में, जितना दिया है उतना अच्छे से समझ लो और एग्जाम अपेयर करो, अपने को अच्छे मार्क्स आएंगे, करेक्ट है। तो ये आपका पूरा जो कंटेंट है आपके नए स्टैट्यूटरी अपडेट में डाला है, लाइन बाय लाइन यहाँ पे कवर किया है, जैसे मैंने आपको बताया ये मटेरियल आपको मिल जाएगा, आप डाउनलोड वगैरह कर लेना। अ, चलो फिर आगे बढ़ते हैं, ठीक है। ज़्यादा कॉम्प्लिकेट मत करना, जितना लिखा है उतना समझ लो अच्छे से। कहीं से भी कोई भी डॉक्यूमेंट लो, आपका आईसीआई का लो, ये लो, ये काफ़ी आसान हो जाएगी। सर आसान होगी मतलब अभी नॉर्मल सा प्रोसेस है, आराम से समझते हैं।
सबसे पहली लाइन पे G S T R three B के बारे में क्या लिखा है, जो G S T R three B का नॉर्मल प्रोविजन है वही लिखा है, कुछ नया नहीं लिखा है। हर एक रजिस्टर्ड पर्सन जो कि I S D नहीं है, एन आर टी पी नहीं है, कंपोजिशन पेयर नहीं है, या फिर टी डी एस या टी सी एस वाला नहीं है, ओ I D A R वाला नहीं है, उसको G S T R three B file करना पड़ता है इलेक्ट्रॉनिकली। सर पता है, आगे बढ़ते हैं। G S T R three B क्या होता है वो हम लोग ने इन डिटेल पढ़ा हुआ है। समरी स्टेटमेंट होता है जिसमें इनवर्ड, आउटवर्ड और टैक्स, I T C वगैरह की डिटेल होती है। फाइनल अपने को टैक्स पे करना पड़ता है। ड्यू डेट क्या होगी सर? पहले क्या ड्यू डेट होती थी? 20 तारीख होती थी। मतलब अगर अगस्त मंथ है तो उसके अगला महीना सितंबर का 20 तारीख, सितंबर है अगला महीना 20 तारीख तक अपने को G S T R three B file कर देना होता था। पर अभी जैसे कि क्वार्टरली रिटर्न है तो उसका क्या ड्यू डेट होगा? तो सबसे पहले due date in case of other tax payer क्या होगा, वही ऑन और before twentieth of the month succeeding the month for a return which furnish. जिस मंथ के लिए रिटर्न फर्निश करे उसके अगले महीने के, मतलब समझो जुलाई के लिए करे तो अगला महीना क्या है अगस्त, अगस्त के 20 से पहले थ्री बी फाइल कर देना, सिंपल है। सेकंड, अगर किसी ने Q R M P scheme लिया हुआ है तो उसके केस में 20 की जगह 22 या 24 हो जाएगा। अभी सर दो दो ड्यू डेट कैसे हो सकती है, ये कैसे पॉसिबल है? पॉसिबल एक रीज़न की वजह से है कि कुछ स्टेट ने बोला है कि हमें 22 चाहिए और कुछ स्टेट ने बोला है हमें 24 चाहिए। अभी सर ये याद रखना पड़ेगा। मुझे पर्सनली तो देखो नहीं लगता, अगर मैं एग्जामिनर हूँ तो मैं तो शायद ये नहीं पूछा कि पूछूंगा कि कौन से स्टेट में कौन सा डेट आएगा, because अपन इंडिया लेवल पे एग्जाम दे रहे हैं। पर आपके सिंस मॉड्यूल में डाला हुआ है, किसी एग्जामिनर की भाई पूछने की इच्छा हुई तो भाई पूछ सकते हो, उसमें कुछ गलत नहीं है क्योंकि अपने बुक में डाला ही हुई है वो चीज़। तो अपने को पढ़ना तो पड़ सकता है, तो अपने को पढ़ना पड़ेगा। मैं कुछ मेमोनिक्स वगैरह लेके आ जाऊंगा आपके लिए कि याद कैसे रखें। तो देखो ये सब स्टेट जो है छत्तीसगढ़, एमपी, गुजरात, महाराष्ट्र, कर्नाटका, गोवा, केरला, तमिलनाडु, ताल, तेलंगाना, आंध्रा जो भी है, मतलब उनके लिए 22 है। और बचे हुए हिमाचल प्रदेश, पंजाब, उत्तराखंड, हरियाणा, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, बिहार वगैरह के लिए क्या है 24 है। तो मतलब अगले महीने का 24 या अगले महीने का 22। अभी याद रखना टास्क है, बिल्कुल है। अभी के लिए तो रीड करके रखो, बाद में क्या करेंगे देखेंगे, कुछ मेमोनिक वगैरह देंगे क्योंकि मुश्किल है भाई इतना करना, बट अपन करेंगे। मैं आपके लिए मेमोनिक वगैरह लेके आ जाऊंगा तो उस हिसाब से कुछ याद कर देंगे, ठीक है। थर्ड पॉइंट कुछ नहीं लिखा, बड़ा ही सिंपल सा लिखा है कि हर एक रजिस्टर्ड पर्सन जो कि रिटर्न फाइल करने के लिए रिक्वायरमेंट है जिसके लिए वो डिस्चार्ज करेगा अपना टैक्स इंटरेस्ट पेनल्टी। टिप का मतलब क्या है, टैक्स इंटरेस्ट पेनल्टी, फीस वगैरह जो भी है वो क्या करेगा, इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर को या क्रेडिट लेजर को डेबिट करके उसका क्या कर देगा, पेमेंट कर देगा। तो ये चीज़ वही है जो हम पहले से पढ़ते आ रहे हैं भाई, कुछ नया नहीं है, मतलब इसमें कुछ अमेंडमेंट वाला पार्ट नहीं है, ये जो पहले था वही G S T R three B में अपने को टैक्स पेमेंट बेसिकली करना पड़ेगा, सिंपल।
चौथा पॉइंट, एवरी रजिस्टर्ड पर्सन जो कि Q R M P scheme लेता है, ये इंपॉर्टेंट है। इंपॉर्टेंट क्या है, सिंपल है पर नया है। जो Q R M P scheme ले रहा है उसको क्या करना पड़ेगा, टैक्स जमा करा करना पड़ेगा under proviso to section 39(7। Section 39(7 में दो प्रोवाइजो हम लोग ने देखे थे। कौन से दो प्रोवाइजो सर देखे थे, एक सेकंड बता देता हूं मैं। स्टार्टिंग में मैंने बताया था, ये वाले अमेंडमेंट पहले देख रहे हैं तो ये वाले, तो ये जो दो प्रोवाइजो देखे थे ना 39(1 और 39(2 के केस में आपको क्वार्टरली भरना पड़ सकता है टैक्स प्रोविजनल, आ, वो वाला प्रोविजनल नहीं, ये मैंने बोला था प्रोसीजरल कुछ अमेंडमेंट है उसके रिलेटेड, तो वही पार्ट है। वापस आ जाता हूँ ऊपर, एक second. Every registered person under QRMP scheme shall pay the tax due under proviso to section 39(7 discussed subsequently, जो हम लोग ने कर लिया है, for each of the first two month of the quarter। मतलब अगर हम लोग जुलाई, अगस्त, सितंबर ये क्वार्टर में है तो फर्स्ट दो क्वार्टर क्या होंगे, जुलाई और अगस्त होंगे, करेक्ट है। ये दो क्वार्टर के लिए हम क्या कर सकते हैं, डिपॉजिट कर सकते हैं said amount through form GST PMT 06 by twenty fifth day of a month succeeding such month. वो मंथ खत्म होता है उसके अगले महीने के 25 तारीख तक हम क्या कर सकते हैं, जो भी लाइबिलिटी बनती है, क्योंकि रिटर्न तो हम क्वार्टरली भरने वाले हैं पर पेमेंट मंथली करना है, तो क्या करो, सिंपल सा एक काम करो, जो ई कैश लेजर होता है ना उसमें पैसा डाल के रख दो। जब हम रिटर्न फाइल करेंगे क्वार्टरली तो हम क्या करेंगे, उसको ऑफसेट कर लेंगे। अभी क्या करो, अभी से पैसा डाल के रख दो, वो पैसा भले ही आपने डाल दिया, अभी क्या आप वो वापस तो जनरली नहीं लोगे, तो गवर्नमेंट ही यूज़ करेगा। तो आप क्या करो, ई कैश लेजर में जितना भी आपका टैक्स लाइबिलिटी है वो जमा करा दो। गवर्नमेंट ने बोला जमा करा दो, और जब आपका क्वार्टर एंड होगा तो हम क्या करेंगे, वो लाइबिलिटी से कंपेयर करके उसको ऑफसेट कर देंगे, सिंपल है। तो यहाँ पे हम लोग ने क्या देखा कि GST PMT 06 और 25 तारीख, ये दो इंपॉर्टेंट है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है, अगले महीने की। तो यहाँ तक आपको क्या कर देना है, पैसा जमा करा देना है टैक्स का। While making such deposit in PMT 06, such registered person में क्या करना है, for the first month of quarter, मतलब जुलाई मंथ के लिए आपको क्या करना है, आपके ई कैश लेजर में देखना है, अगर पैसा ऑलरेडी पड़ा हुआ है तो कोई दिक्कत नहीं है, अगर पैसा नहीं पड़ा हुआ है तो आपको जमा करा देना है। फॉर एग्जांपल आपका लाइबिलिटी आता है पचास हज़ार रुपया और आपके कैश लेजर में ऑलरेडी एक लाख रुपया पड़ा है, तो भाई जमा कराने की जरूरत नहीं है। अगर आपके कैश लेजर में पैसा कम है, जीरो है, तो आप पचास हज़ार जमा करो। सेकेंड क्वार्टर में आपको ये देखना है कि आपका take into account the balance in e cash ledger excluding the tax due for the first month. इसके लिए क्या बोल रहा है कि समझो जुलाई मंथ में आपने पचास हज़ार रुपये का आपका टैक्स लाइबिलिटी था और आपका एक लाख रुपया पड़ा हुआ था ऑलरेडी, तो ठीक है आपने कुछ जमा नहीं कराया। अगस्त मंथ में आपका यहाँ पे टैक्स लाइबिलिटी आया सेवेंटी थाउजेंड और आपका ये वन लाख रुपीज़ ही पड़ा ई कैश लेजर में। तो ये केस में क्या बोला है गवर्नमेंट ने कि आपको क्या देखना पड़ेगा, ये वन लाख है वो है, इससे हमें कोई लेना देना नहीं है। सबसे पहले ये वन लाख में से फिफ्टी थाउजेंड रिड्यूस करो, क्योंकि ये तो पहले मंथ का लाइबिलिटी ना, अभी कितना बचा हुआ है पचास हज़ार बचा हुआ है, तो ये सेवेंटी थाउजेंड जो कि फिफ्टी थाउजेंड से ज़्यादा है, तो ये ट्वेंटी थाउजेंड तुम और क्या करो ऐड करो। भाई बहुत ही सिंपल सी वो बनी है बुद्धि, इसमें कुछ ऐसा बड़ी बात नहीं है कि आपका सबसे पहले ये ई कैश से कंपेयर करो ई कैश लेजर से। अगर ई कैश लेजर में ऑलरेडी पैसा पड़ा है तो भाई ठीक है, जमा कराने की ज़रूरत नहीं है। अगर ई कैश लेजर में पैसा है और पुराने मंथ की लाइबिलिटी भी है तो वो कैश लेजर से पहले पुराने मंथ की लाइबिलिटी कम करो, उसके बाद देखो कि पैसा सफिशिएंट है, अगर सफिशिएंट नहीं है तो ऐड कर दो, सिंपल है। At the time of filing of the return of the said quarter in GSTR 3B, amount deposited by registered person in first two month of a quarter shall be debited. जो फर्स्ट दो मंथ का रहेगा, मतलब ये, ये केस में जुलाई और अगस्त, थ्री बी यहाँ फाइल करेंगे सितंबर के बाद, तो जो जुलाई और अगस्त मंथ का जो भी आपका रहेगा पैसा आपने डाला हुआ रहेगा वो क्या किया जाएगा, ई कैश लेजर से डेबिट किया जाएगा। दिस अमाउंट इज डेबिटेड किसके लिए किया जाएगा, ऑफसेटिंग जो आपका पुराना लाइबिलिटी है उसको ऑफसेट करने के लिए किया जा रहा है, जो कि आपका G S T R three B में फर्निश है। However, any amount left after filing of that quarter's form GSTR 3B may either be, उसके बाद भी समझो आपने GSTR 3B file कर दिया, उसके बाद भी कुछ पैसा बच गया तो वो पैसा आप या तो रिफंड ले सकते हो या फिर फर्दर जो सब्सिक्वेंट क्वार्टर्स आएंगे उसमें आप यूटिलाइज कर सकते हो टैक्स पेमेंट के लिए, तो जो आपकी इच्छा उस हिसाब से। तो यहाँ तक क्लियर है क्या भाई? कुछ नहीं था, एकदम ईजी सी चीज़ है। सबसे पहले हम लोग ने क्या देखा, सबसे पहले देखा GSTR, पहला पॉइंट क्या है, GSTR 3B का प्रोविजन है जिसमें कुछ चेंज नहीं है, जो हम लोग ने अभी तक जिंदगी में पढ़ते आ रहे वही पढ़ा है। सेकंड में हम लोग ने ड्यू डेट देखा, ये नॉर्मल ड्यू डेट है, ये 22 और 24 depending on the state, correct है। उसके बाद हम लोग ने देखा, उसके बाद हम लोग ने देखा ये भी एकदम नॉर्मल थर्ड वाला पॉइंट, पहले जो प्रोविजन था वही प्रोविजन है कि आप जब G S T R three B file करोगे तो टैक्स इंटरेस्ट पेनल्टी फीस वगैरह जो भी है जमा करा देना। चौथे पॉइंट में हम लोग ने देखा कि फर्स्ट और सेकंड मंथ का क्या करने का, क्योंकि रिटर्न तो क्वार्टरली जाएगा, तो फर्स्ट और सेकंड मंथ का P M T zero six से आपको क्या करना है, पच्चीस तारीख तक अगले महीने के आपको क्या कर देना है, कैश लेजर में पैसा डाल देना है। वो पैसे का कैसे यूटिलाइजेशन होगा बाद में ऑफसेट हो जाएगा जब आप थ्री बी फाइल करोगे। फर्स्ट मंथ के लिए तो आपका जो कैश लेजर है अगर पड़ा हुआ है तो ठीक है, नहीं तो उसमें और पैसा डाल दो। सेकेंड मंथ में आपके कैश लेजर में से जो पहला एग्जिस्टिंग लाइबिलिटी है वो रिड्यूस करो, उसके बाद जो बचता है उसको कंपेयर करो।
बाद में क्या है, बाद में कुछ नहीं, तो जब G S T R three B file करेंगे तब उसको ऑफसेट कर लेंगे। Is it simple? G S T R three B done. Tax का मतलब क्या है, Q R M P scheme, quarterly returns and monthly payment. आपको पेमेंट कैसे करना पड़ेगा, आपको पेमेंट भैया मंथली करना पड़ेगा। तो मंथली पेमेंट जो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है एक स्कीम के अंदर, बट काफ़ी ईजी है, बहुत आसानी से आपको अभी समझेगा। मैं अभी समझाता हूँ आपको कि मंथली पेमेंट कैसे क्या होगा, देखते हैं। तो जो सबसे पहला पॉइंट तो जो हम लोग ने ऊपर पढ़ा वही है कि जो रजिस्टर्ड पर्सन है जिसने Q R M P scheme opt किया है वो क्या करेगा, फर्स्ट और सेकंड मंथ ऑफ क्वार्टर के लिए टैक्स डिपॉजिट करेगा। कैसे करेगा, G S T P M T zero six में कैश लेजर में डिपॉजिट कर देगा, करेक्ट है। और payment is to be done by twenty fifth of month succeeding such month, मतलब ये मंथ है, फर्स्ट मंथ है तो सेकंड मंथ की पच्चीस तारीख तक आपको उसका पेमेंट कर देना है। सेकंड मंथ है तो थर्ड मंथ की पच्चीस तारीख तक उसका आपको पेमेंट कर देना है, जो कि हम लोग ने ऊपर देख लिया है, ठीक है। वाइल जनरेटिंग द चलान, जब आप चलान जनरेट करोगे टैक्स पेयर को क्या सिलेक्ट करना पड़ेगा, monthly payment for quarterly tax payer, ये कुछ एक हेड रहेगा, वो आपको क्या करना पड़ेगा, सिलेक्ट करना पड़ेगा। The said person can use any of the following two option, ये दो मेथड, एक तो फिक्स सम मेथड और दूसरा सेल्फ असेसमेंट मेथड, दोनों में से एक मेथड आपको क्या करना है, सिलेक्ट करना है, किसके लिए, टैक्स पेमेंट के लिए for the first two month. Third month में कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, जुलाई, अगस्त, सितंबर, सितंबर मंथ में तो आप रिटर्न ही फाइल करने वाले हो तीनों का, तो यहाँ कोई डिस्प्यूट नहीं है। तरीका पेमेंट का निकालना तकलीफ कहाँ है, एक जुलाई में है, एक अगस्त में है। तो इसके लिए गवर्नमेंट ने क्या बोला, गवर्नमेंट ने बोला कि दो मेथड देते हैं, एक देते हैं फिक्स सम मेथड, दूसरा देते हैं सेल्फ असेसमेंट मेथड। दोनों में से जो आपको सही लगता है ले लो और आप क्या करो, देख तो अपना रिटर्न फाइल करो और पेमेंट करो टैक्स का। सबसे पहले बात करते हैं फिक्स सम मेथड का। फिक्स सम मेथड का इंट्रोडक्शन, मतलब जो अपना लास्ट जीएसटी के लेक्चर्स भी हम लोग ने किए थे ना लास्ट टाइम, जो अगर कोई क्लियर नहीं हुआ है और वो देख रहा है तो उसके लिए भी मैं बता सकता हूँ कि ये जो हम लोग ने देखा है ये इसका मैंने हिंट पूरा दिया हुआ है वहाँ पे, ये सब थर्टी फाइव परसेंट वगैरह मैंने समझाया था। इवन अपने मैराथन भी है ना उसमें भी ये सब चीज़ें डाली हुई है। ऐसा क्यों किया है, क्योंकि वहाँ पे मॉड्यूल में कुछ चीज़ें दी हुई थी, तो जो मॉड्यूल में दिया है सब कुछ समझना अपना काम होता है। तो एक जी लास्ट मैराथन है उसमें जो रिटर्न फाइलिंग वाला पार्ट है उसमें ये सब चीज़ें मैंने डिस्कस की है, ओवरव्यू ऊपर ऊपर से डिस्कस की है, ये थर्टी फाइव परसेंट वगैरह क्या होता है, ठीक है। फिक्स सम मेथड का जो फैसिलिटी है ये अवेलेबल होने वाला है on GST portal for generating an auto generated pre filled challan. Pre filled challan होगी, ऑटो जनरेटेड होगी, अपने आप आएगी। GST PMT zero six challan amount जो कैलकुलेट होगा वो सिस्टम ऑटोमेटिकली कैलकुलेट कर देगा, जो आपको एडिट करने का जरूरत ही नहीं है, वो अपने आप कैलकुलेट होके आएगा। सर कैलकुलेट होके कैसे आएगा, मैं आगे लॉजिक बताता हूँ, बड़ा ही सिंपल तरीका है, उसके थ्रू आपका क्या हो जाएगा, कैलकुलेट होके आ जाएगा। अमाउंट कैसे निकालेंगे, तो दो तरीके हैं, देखना पड़ेगा कि सर ये क्वार्टर जुलाई अगस्त सितंबर, ये क्वार्टर के लिए आप Q R M P scheme लिए हो, इससे पहले जो था अप्रैल मई जून, यहाँ पे आपने क्वार्टरली रिटर्न फाइल किया था या कि मंथली रिटर्न फाइल किया था, ये अपने को देखना पड़ेगा।
सवाल का आंसर आता है सर क्वार्टरली रिटर्न फाइल किया था, तो उसके लिए आप क्या करो कि जो पिछले क्वार्टर में टोटल कैश पेमेंट किया था टैक्स का, क्या इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर से कैश पेमेंट किया था, उसका 35% निकाल लो और 35% हर मंथ क्या कर दो, टैक्स पेमेंट कर दो। लॉजिक समझ रहा है? थोड़ा थोड़ा समझ रहा है क्या? पूरा नहीं समझ रहा कोई बात नहीं। मैं क्या बोल रहा हूँ, जुलाई, अगस्त और सितंबर मंथ का मैं क्या करने वाला हूँ, QRMP scheme के तहत रिटर्न फाइल करने वाला हूँ। सबसे पहले बात करता हूँ मैं जुलाई मंथ की। जुलाई मंथ का मुझे नहीं पता टैक्स कितना पे करना है, तो मैं क्या बोल रहा हूँ कि पिछले क्वार्टर में जो भी तुमने कैश पेमेंट किया था टैक्स लाइबिलिटी का इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर से, उसका 35% उठा लो और ये मंथ पे कर दो। सिंपल है। सेकेंड मंथ में भी 35% उठा लो और पे कर दो। बट अगर फॉर एग्जांपल मैंने पिछले मंथ में पिछले मंथ में QRMP scheme नहीं लिया था, फर्स्ट टाइम मैं क्वार्टरली रिटर्न फाइल कर रहा हूँ, इससे पहले मैं मंथली रिटर्न फाइल कर रहा था, तो सर क्या करने का, तो क्या करने का, जो लास्ट मंथ था, जुलाई से पहले वाला मंथ कौन सा था, जून मंथ था। जून मंथ में जो भी कैश से तुमने लाइबिलिटी पे किया था वही एजम्पशन बेसिस पे समझ लेंगे कि यही ये टाइम पे भी लाइबिलिटी रहेगा। तो जुलाई मंथ में और अगस्त मंथ में जो जून में तुमने पे किया था ना, सेम पेमेंट कर दो। तो इसका सिचुएशन कुछ कैसा बनेगा पता है, ऐसा बनेगा। एक सेकेंड देखो, अगर आप QRMP tax payer हो तो अगर मंथली या क्वार्टरली जो आप मंथली टैक्स पेमेंट करोगे, क्वार्टरली रिटर्न फाइल करोगे, तो आपको दो मेथड दी है। पहली दी है फिक्स सम मेथड, दूसरी दी है सेल्फ असेसमेंट मेथड। करेक्ट है। फिक्स सम मेथड में क्या बोला, अगर आप पिछला पहले कैसे रिटर्न फाइल कर रहे थे, क्वार्टरली कर रहे थे, मतलब पहले भी QRMP scheme था, तो क्या करना है, 35% जो आपने पिछले पूरे क्वार्टर में अप्रैल मई जून फॉर एग्जांपल अपने जो भी टैक्स लाइबिलिटी कैश से पे किया था, फॉर एग्जांपल 1 लाख पे किया था, तो उसका 35% जुलाई में और अगस्त में पे कर दो। अगर पिछले टाइम आपने रिटर्न मंथली फाइल किया था तो आप क्या करो, इससे पहले वाला मंथ कौन सा था, जून था, जून में समझो आपने 50,000 टैक्स लाइबिलिटी पे किया था, तो इसका 35% नहीं लेना, इसका पूरा 100%, क्योंकि भाई एक मंथ का है ना, तो जो जून में टैक्स लाइबिलिटी कैश से पे किया, कैश से पे किया था, वो सेम जुलाई और अगस्त में भी क्या करो, पे कर दो। सिंपल है, बस इतना ही है ये फिक्स सम मेथड। वापस आ जाते हैं अपने नोट्स पे, ये समझाने के लिए एकदम ईजी हो गया रहेगा अभी। करेक्ट uh, है। तो 35% of tax paid in cash in a return for the preceding quarter where return was furnish quarterly. अगर रिटर्न क्वार्टरली फर्निश हो रहा है, अगर रिटर्न आपका मंथली फर्निश हुआ था पहले, तो जो आपने पिछले महीने में कैश से टैक्स लाइबिलिटी पे किया था वो एग्जैक्ट अमाउंट आ जाएगा। यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल दिए हैं, इससे और आपको अच्छे से क्लियर हो जाएगा। एग्जाम्पल वन क्या बोलता है, इन केस लास्ट रिटर्न जो फाइल हुआ था वो क्वार्टरली बेसिस पे हुआ था, तो आपको यहाँ पे दिया है tax paid in cash in quarter, मतलब जो जैन से लेके मार्च तक आपने कैश में कितना टैक्स लाइबिलिटी पे किया था, CGST का 100 किया था, एस जी एस टी का 100 किया था, आई जी एस टी का 500 किया था, सेस का 50 किया था। तो आपको अप्रैल मंथ में एंड मई मंथ में कितना पे करना पड़ेगा? सी जी एस टी का 100 का 35%, 35, 100 का 35%, 35, 500 का 35%, 175, 50 का 35%, 17.5। मतलब 35% अप्रैल में भी करना पड़ेगा, 35% मई में भी करना पड़ेगा। करेक्ट है सर। 35% का क्या लॉजिक है? एक क्वार्टर में कितने महीने होते हैं? 3 होते हैं, तो 100 डिवाइड बाय 3 करो कितना आएगा? 33.33 आएगा, राउंड ऑफ कर लो ना 35, मतलब ऐसा कुछ लॉजिक रहेगा। एग्जाम्पल 2 की बात करें, अगर आपने पहले मंथली रिटर्न फाइल किया है तो समझो सी जी एस टी का 50 टैक्स पे किया था कैश से, एस जी एस टी का 50, आई जी एस टी का 50, सेस का 0। तो ये टाइम पे अप्रैल एंड मई में भी आपको क्या करना पड़ेगा, सेम अजम्पशन बेसिस पे कर दो 50, 50, 80 और 0। सिंपल है। Yes sir. However no such amount may be required to be deposit. आपको ये पैसा डिपॉजिट नहीं करना। क्यों नहीं करना? For the first month of the quarter, अगर आपका जुलाई, अगस्त और सितंबर में जो फर्स्ट मंथ है, फर्स्ट मंथ अगर आपका या तो टैक्स लाइबिलिटी ज़ीरो है तो भाई करने की ज़रूरत ही नहीं है, या फिर जितना आपका टैक्स लाइबिलिटी आ रहा है उतना पैसा आपके इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर या इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर में ऑलरेडी पड़ा हुआ है। Where balance in electronic cash ledger or credit ledger is adequate for tax liability the said month or where there is a nil tax liability. Correct है, या तो आपका टैक्स लाइबिलिटी ही जीरो है या फिर जितना टैक्स है उतना आपके पास बैलेंस पड़ा है। सेकेंड मंथ ऑफ क्वार्टर में भी आपको टैक्स जमा कराने की जरूरत नहीं है। कब जरूरत नहीं है? जब आपका या तो निल टैक्स लाइबिलिटी है या फिर दोनों मंथ का मिला के जितना टैक्स आ रहा है उतना आपके पास सफिशिएंट बैलेंस पड़ा है। सिंपल है। However, monthly tax payment, though this payment would not be available, ये ध्यान रखना, आपको ये फिक्स सम मेथड का बेनिफिट नहीं मिलेगा to those registered person who not furnish the return for complete tax period preceding such month. इससे पहले वाला मंथ या तो क्वार्टरली होगा या फिर मंथली होगा, पिछले वाला पीरियड बोला जाना चाहिए, वो सही रहेगा। पिछले वाले पीरियड में भले ही मंथली हो या क्वार्टरली हो, अगर आप पूरा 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 रिटर्न फर्निश नहीं किया, पूरा पूरा टैक्स पेमेंट नहीं किए, तो वो केस में आपको ये स्कीम नहीं मिलेगा। कंप्लीट टैक्स पीरियड का मतलब क्या होता है? Tax period in which person is registered from the first day of tax period till the last day of tax period. इसका मतलब क्या है कि आपने जुलाई अगस्त सितंबर क्वार्टर का भी रिटर्न फाइल करो, इससे पहले क्या था, अप्रैल मई जून था। फॉर एग्जांपल आपने अप्रैल के टाइम थे ही नहीं, मई और जून का ही आपने रिटर्न फाइल किया, मतलब आपने पूरा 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 कंप्लीट पीरियड का नहीं किया ना, तो आपको ये फिक्स सम मेथड नहीं मिलेगा, क्योंकि फिर आधे जो आधा पैसा होगा उसका ही 35% होगा ना, गवर्नमेंट रेवेन्यू का लॉस बिल्कुल नहीं करना चाहती।
सिंपल है। यस सर। उसके बाद आते हैं self assessment method. Self assessment method का मतलब क्या है, यहाँ पे कुछ भी अपना वो नहीं है, 35%, 25% कुछ एजम्पशन बेसिस पे कुछ नहीं चलना, जो एक्चुअल है वो उसी की बात हो रही है। यहाँ पे कोई पूरा रेस्ट्रिक्टेड जितना आपको आप पेमेंट करना चाहिए आपको उतना पेमेंट करना पड़ेगा। यहाँ पे कुछ भी वैसा एजम्पशन वगैरह के बेसिस पे आपको कुछ बेनिफिट नहीं मिलेगा। The said person in any case can pay the tax due by considering the tax liability. आपको टैक्स लाइबिलिटी कंसिडर करना पड़ेगा on inward and outward supply, और जो भी आईटीसी आपको मिलता है उसके हिसाब से आपको GST PMT 06 में पेमेंट करना पड़ेगा। In order to facilitate the ascertainment of ITC available for a month, जो आपका GSTR 2B होता है उसके थ्रू आपको क्या ले लेना है, आईटीसी का डिटेल ले लेना है। Any amount left after filing of that quarter from GSTR 3B may either be claim as a refund और use for any other purpose in the subsequent quarter. Refund shall be permitted only after filing of, मतलब ऐसा सिंपल सी बात है कि उसके बाद कुछ पैसा बच जाता है तो आप या तो रिफंड ले लो या फिर बाद में यूज़ कर लो। कैश लेजर है उसका तो आपको रिफंड मिल जाएगा, क्रेडिट लेजर का रिफंड बहुत एक्सपोर्ट के केसेस या एसईजेड वाले में ही मिलता है, अदरवाइज तो नहीं मिलता। तो ये केस में आपको रिफंड ले लो या फिर सब्सिक्वेंट क्वार्टर में यूज़ कर लो। रिफंड तभी मिलेगा जब आपने GSTR 3B file कर दिया। ऐसा नहीं बोल सकते अभी फाइल नहीं किया मुझे तो पता है भाई दे दो रिफंड, नहीं, पहले फाइल करो फिर आपको रिफंड मिलेगा। और जो आपने कैश लेजर में पैसा डिपॉजिट किया है वो किसके लिए यूज़ होगा, सिर्फ उसी पर्पस के लिए यूज़ होगा, उससे पहले आप उसके साथ छेड़छाड़ नहीं कर सकते। This deposit can not be use by tax payer for any other purpose till the filing of return. Correct है। तो बस इतना सा मेथड ऑफ पेमेंट था, उम्मीद करता हूँ समझ गया रहेगा। फिक्स सम मेथड और self assessment. Self assessment actual fix sum में क्या बोला है कि देखना है कि पहले क्वार्टर में पे किया था कि पहले मंथली किया था। क्वार्टरली किया था तो जो फर्स्ट और सेकंड मंथ है 35% ऑफ कंप्लीट क्वार्टर में जो कैश के थ्रू पे किया था वो ले लो। मंथली किया था तो जो मंथली में एक्चुअल कैश के थ्रू लास्ट टाइम पे किया था उसका 100% फर्स्ट सेकंड मंथ में ले लो। सिंपल है। नेक्स्ट आते हैं इंटरेस्ट के ऊपर, लेट फीस के ऊपर। अभी ये देखो ना, ये आधा पेज है, आधा भी नहीं है, बोल नहीं सकते, और ये एक पेज है, बस इतना है, मतलब एक पेज रहेगा इसमें अपना बचा हुआ। नेक्स्ट आ जाते हैं अभी इंटरेस्ट के ऊपर। इंटरेस्ट का पेनल्टी वगैरह का क्या सिस्टम है सर, पेनल्टी क्या बोल रहे हो, इंटरेस्ट का क्या सिस्टम है। इंटरेस्ट देखो मैंने क्या बोला, गवर्नमेंट ने पहले बोला कि ये जुलाई, ये अगस्त, ये सितंबर, ये 3 महीने का आपको क्या करना है, ये 2 महीने का फिक्स सम के हिसाब से दे दो, ये महीने का जो आपका एक्चुअल बनता है उस हिसाब से आपको पेमेंट करना है, क्वार्टर के हिसाब से, करेक्ट है। समझो मैंने जुलाई का वो अपना फिक्स सम के हिसाब से कितना 100 रुपया टैक्स बनता था, अगस्त का भी 100 बनता था, पर बाद में जब एक्चुअल टैक्स लाइबिलिटी आया तो इसका 150 आया, इसका भी 150 आया, तो 50-50 एक्सेस आ गया। तो अभी सर क्या ये 50-50 जो एक्स्ट्रा आया है उसके ऊपर आप इंटरेस्ट लगाओगे क्या हमें?
अगर इंटरेस्ट लगाओगे तो कितना गलत काम है, फिर आपका ये सिस्टम ही गलत है कि फिक्स सम मेथड आपने पहले हमको रिलैक्सेशन दिया, बोला कि जो पहले बेसिस है उस बेसिस से आप पेमेंट कर दो, आप बोलोगे इंटरेस्ट लगाएंगे, इंटरेस्ट लगाएंगे मतलब आप पनिश कर रहे हो, पनिश कर रहे हो तो फिर कैसे फ़ायदा। गवर्नमेंट ने बोला भाई तेरी बात तो सही है, इतना चिल्ला रहा है, बात तो सही है। क्या बात सही है कि यहाँ पे हम अगर आप फिक्स सम मेथड यूज़ कर रहे हो और वो ऑटोमेटिक जो अमाउंट आया है जो अपन चेंज कर नहीं सकते, उसके थ्रू आपने जो टैक्स का पेमेंट किया है इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर में, तो हम उसके ऊपर क्या करेंगे, हम उसके ऊपर इंटरेस्ट नहीं लगाएंगे। सुनो, बट अगर आपने जो 25 तारीख तक आपको कैश का डिपॉजिट करना था, टैक्स का डिपॉजिट करना था, वो नहीं किया तो हम आपके ऊपर उसके ऊपर इंटरेस्ट लगाएंगे। समझ लो, जो आपको एक्चुअल पेमेंट करने आया है और वो पेमेंट आपने नहीं किया, लेट किया, डिले किया, तो वो वो डिले पे हम क्या लगाएंगे, इंटरेस्ट लगाएंगे। पर इसके ऊपर इंटरेस्ट नहीं लगेगा जो ऑटोमेटिक अमाउंट गवर्नमेंट की साइड से आया है तो आपने वो टाइम पे पेमेंट कर दिया है। तो सबसे पहले क्या बोला, फिक्स सम मेथड के हिसाब से अगर आपने टैक्स पे किया है तो आपके ऊपर इंटरेस्ट नहीं लगेगा। No interest would be payable in case tax due is paid in the first two month of quarter by way of depositing auto calculated fixed sum amount. जो ऑटोमेटिक आया है वो ड्यू डेट तक आपने जमा करा दिया तो हम आपके ऊपर टैक्स नहीं लगाएंगे। While furnishing GSTR 3B, it's found that in any or both of the first two months, July और अगस्त में, tax liability net credit was higher than amount paid in a challan. जो आपने चलान के थ्रू पेमेंट किया उससे ज़्यादा है टैक्स का amount, then no interest would be charge provided that they deposited system calculated amount for each of first two month. जो आपका सिस्टम से कैलकुलेटेड अमाउंट आया था वही आपने पेमेंट किया तो हम आपसे नहीं लेंगे इंटरेस्ट। पर बाद में क्या बोला, payment of tax by depositing system calculated amount in GST PMT zero six is not done by date, interest would be payable from due date of furnishing PMT zero six till the date of making. मतलब आपको टैक्स इतना भरना था, आपने जमा ही नहीं कराया तो उसके ऊपर तो लगेगा ना, 25 तारीख तक आपको कराना चाहिए था, आपने नहीं कराया तो कब से कब तक लगेगा, 26 से लेके जब तक आप पेमेंट नहीं कराते तब तक आपके ऊपर क्या लगेगा, इंटरेस्ट लगेगा। फिर अगर आप सेल्फ असेसमेंट मेथड लेते हो तो interest amount would be payable as per section 50 for tax, और मतलब वो सेक्शन 50 जो अपना होता है उसके बारे में वो जो नॉर्मल इंटरेस्ट होता है उस हिसाब से फॉर टैक्स और any part net of ITC which remains unpaid और paid beyond the due date for the first two month of quarter, तो उसके हिसाब से आपके ऊपर जो नॉर्मल प्रोविजन से इंटरेस्ट लगता है वही लगेगा। फिर लेट फीस की बात करें तो लेट फीस इज एप्लीकेबल होगी for delay of furnishing return. अगर आप रिटर्न फर्निश करने में डिले करते हो क्वार्टरली तो आपके ऊपर लेट फीस लगेगी, वही लगेगी एज पर सेक्शन 47। ठीक है। फिर late fees applicable for delay in furnishing of said quarter return under QRMP scheme. It's clarified that no late fees for delay in payment of tax of first two month of a quarter. अगर जो फर्स्ट टू मंथ है जुलाई अगस्त, सितंबर। सितंबर का रिटर्न लेट फाइल करोगे तो लेट फीस लगेगा, बट जुलाई और अगस्त का रिटर्न तो फाइल करना नहीं है, सिर्फ टैक्स पेमेंट करना है। तो टैक्स पेमेंट लेट किया तो रिटर्न लेट फीस लगेगा नहीं लगेगा। इसके ऊपर क्या लगेगा, इंटरेस्ट लगेगा, पर लेट फीस इसके ऊपर नहीं लगेगा, ये दो मंथ के ऊपर। पर इधर क्या लगेगा, आपका लेट फीस लगेगा, सिंपल। फिर बात करते हैं extension of due date for furnishing form GSTR one. Last क्या है, बस ये लास्ट पॉइंट है। अगर GSTR 1 आप फाइल कर रहे हो, क्वार्टरली फाइल करोगे तो उसका एक्सटेंशन कितना एक्सटेंड किया है बेसिकली। जैसे GSTR 3 भी हम लोग ने देखा था वो ट्वेंटी सेकेंड और ट्वेंटी फोर्थ है। तो ये केस में ये वाला पार्ट देखो नहीं देखो ठीक है, रीड कर लेना, ये वाला पार्ट इंपॉर्टेंट है, ये जो चार्ट दिया हुआ है। अगर क्लास ऑफ रजिस्टर्ड पर्सन है, आ, ये तो टाइटल है, तो रजिस्टर्ड पर्सन जिसने QRMP स्कीम लिया है तो वो क्या करेंगे, अगले, अगले महीने के जब क्वार्टर खत्म होता है उसके अगले महीने की तेरह तारीख तक क्या करेंगे, रिटर्न फाइल करेंगे। और जो QRMP स्कीम नहीं है वो पहले जो इलेवन था वही इलेवन रहेगा अगले महीने की ग्यारह तारीख, और QRMP वाले अगले टर्म की तेरह तारीख। मतलब मंथ ना बोल के पीरियड बोलना ज़्यादा बेटर रहेगा क्योंकि वहाँ पे भी वन पॉइंट फाइव CR वाला प्रोविजन है। ठीक है, चलो मतलब क्या है बेसिकली ये समझ लो, ये जब टर्म खत्म हो रहा है उसके अगला महीना जो आ रहा है उसके तेरह तारीख तक आपको रिटर्न फाइल कर देना है GSTR 1। अगर आप QRMP स्कीम में हो, नॉर्मल में हो तो इलेवन तक कर देना है। तो यहाँ पे अपने अमेंडमेंट मोटा मोटी सब खत्म हो जाते हैं। उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आए रहेंगे।